Next हम लोग यहाँ पर देखने जा रहे हैं electric field due to plane sheet of charge. तो ये थोड़ा सा आप समझ लो यहाँ पर कि शीट ऑफ चार्ज का मतलब क्या है, ठीक है। ये जो पॉइंट है इसे हम लोग समझेंगे और उसके बाद then हम लोग इसका फॉर्मूले को डिराइव करेंगे। तो जो शीट ऑफ चार्ज है उसको समझने के लिए एक ऐसे एक तरीके से हम आपको समझा रहे हैं, थोड़ा सा ध्यान देंगे क्योंकि इसमें कुछ कंफ्यूजन्स हो जाते हैं, तो समझते हैं। जैसे सपोज कर लिया एक कोई भी यहाँ पर ये नॉन कंडक्टिंग सरफेस है, मतलब ये नॉन कंडक्टर है यहाँ पर इस तरह से नॉन कंडक्टिंग है, कंडक्टर नहीं है, ध्यान रखना, ठीक है। क्या है? Non conducting surface. अब इसमें अगर हम लोग यहाँ पर जैसे एक बीच में कोई भी ऐसे प्लेन इमेजिन करें, जैसे बीच में हमने एक प्लेन इमेजिन किया इसी के बीच में, तो वहां पर जो भी एटम्स हैं, जैसे ये जिनसे भी मिलकर बना हुआ है, तो वहां पर जो भी एटम्स हैं उनसे हमने क्या किया, एक एक यहाँ पर इसमें से इलेक्ट्रॉन निकाल दिया, ठीक है। अब ये सिर्फ समझने के लिए है क्योंकि समझने में थोड़ा सा प्रॉब्लम हो जाती है। जैसे ऐसे कह दें कि यहाँ पर एक सीट है, उसको हमने चार्ज दे दिया, तो थोड़ा सा वैसे समझ में नहीं आता है कि सीट ऑफ चार्ज का मतलब क्या है, इसलिए समझाने के लिए आपको हम बता रहे हैं कि कैसे आप समझ सकते हैं। तो जैसे हमने मान लिया कि बीच में यहाँ पर एक प्लेन है और ये कैसा है, नॉन कंडक्टर है ये पूरा सिस्टम, ठीक है। इसमें जो भी एटम्स लगे हुए हैं वहां से हमने एक एक इलेक्ट्रॉन बाहर निकालना शुरू कर दिया। तो अगर हम एक इलेक्ट्रॉन निकालेंगे तो उसके करस्पॉन्डिंग प्लस चार्ज वहां पर आ जाएगा, मतलब वो जो भी एटम होगा उसके ऊपर एक पॉजिटिवली चार्ज वो आपको दिखेगा, ठीक है। तो इस तरीके से उसके ऊपर पॉजिटिव चार्ज आ गया। लेकिन ये क्या है, नॉन कंडक्टर है। तो अगर ये एक नॉन कंडक्टर है तो क्या ये चार्ज मूव करके बाहर के सरफेस पर आ सकता है? नहीं आ सकता, मतलब जहां था ये वहीं रहेगा। तो अब अगर हम ये पूरा कंडक्टर यहां पर हटा दें, जो ये नॉन कंडक्टर जो है, ठीक है, ये जो नॉन कंडक्टर है इसको हम पूरा हटा दें और सिर्फ ये जो सीट बीच में हमने इमेजिन की थी इसी को सिर्फ हम रखें, ठीक है, सिर्फ यही यहां पर बचा। तो ये जो सीट यहां पर आपको दिख रही इसी को हम लोग क्या कहेंगे, सीट ऑफ चार्ज, मतलब एक तरह से चार्ज की सीट हो गई। तो ये एक सिंगल सरफेस माना जाएगा, ठीक है, ये डबल सरफेस नहीं है। इसमें सरफेस टेंशन का कॉन्सेप्ट मत लगा देना कि जैसे उसमें दो दो बताए गए थे, तो वहां पर ये कॉन्सेप्ट, वहां वहां वाला कॉन्सेप्ट इस पर नहीं लगेगा। ये एक्चुअल में क्या है, हमने क्या कहा कि एक एटम से हमने एक इलेक्ट्रॉन निकाला तो उस एटम पर पॉजिटिव चार्ज आया, तो ये एक सिंगल पॉजिटिव चार्ज है ना, ऐसा थोड़े कि इधर एक अलग पॉजिटिव पीछे एक अलग पॉजिटिव, ऐसा है नहीं है ना, एक ही सिंगल है, क्योंकि एक एटम था उसमें से हमने एक इलेक्ट्रॉन निकाला तो वो एक पॉजिटिव चार्ज की तरह से बन गया। तो अगर ये एक पॉजिटिव चार्ज है तो यही इधर भी इलेक्ट्रिक फील्ड प्रोड्यूस करेगा और यही चार्ज इधर भी इलेक्ट्रिक फील्ड प्रोड्यूस करेगा, मतलब इसी चार्ज की लाइंस इधर भी जाएंगी और इधर भी जाएंगी, ठीक है। तो यहां पर ये दो सरफेस की तरह एक्ट नहीं करेगा बल्कि एक सिंगल सरफेस की तरह एक्ट करेगा, ठीक है। तो ये जो यहां पर बना सिस्टम, इसी को हम लोग क्या बोलते हैं, सीट ऑफ चार्ज। तो हम इसी के कारण यहां पर निकालने जा रहे हैं इलेक्ट्रिक फील्ड। अब यहां पर कुछ बातें हैं, जैसे ये जो हम लोग के सिलेबस का जो पार्ट है उसमें इसे इनफाइनाइट लेंथ का माना जाता है, मतलब इनफाइनाइटली लार्ज सीट ये मानी जाती है। इनफाइनाइट का मतलब क्या होता है? इनफाइनाइट का मतलब बहुत दूर से नहीं होता है, ठीक है, बहुत बड़े से नहीं होता है। इनफाइनाइट का मतलब होता है एक तरह से कंपेयर करते हुए कि जैसे अगर हम यहां पर मान लें कि ये इनफाइनाइटली लार्ज है, तो इनफाइनाइटली लार्ज का मतलब ये बहुत बड़ा इमेजिन किया जा रहा है, या हम कहते हैं कि इसके पास का जो पॉइंट है वो बहुत, जैसे मान लिया हमने इतनी सीट यहां पर इमेजिन की और इसी को हमने कह दिया इनफाइनाइटली लार्ज है, तो ये हम इसलिए ऐसे कह सकते हैं जैसे जो हम पॉइंट लें वो बहुत क्लोज ले लें इसके, तो ये डिस्टेंस इतनी कम है कि इसकी तुलना में, मतलब ये जो इसकी लेंथ है इसकी तुलना में इस डिस्टेंस को हम नेग्लेक्ट कर सकते हैं। तो हम क्या कह देंगे, इस डिस्टेंस की तुलना में ये बहुत लार्ज है, तो उसको हम इनफाइनाइट मान लेंगे। मतलब एक तरह से कंपैरेटिवली इसकी लेंथ को हम काफी ज्यादा लेते हैं। तो यहां पर जो हम लोगों के सिलेबस का पार्ट है उसमें हम इनफाइनाइट सीट वाली कंडीशन ही देखते हैं, मतलब इसकी ऊपर जो लंबाई चौड़ाई है उससे हमें कोई मतलब नहीं रहता है, हम उसे मान लेते हैं कि बहुत बड़ी सीट है और इसके नियर पॉइंट पर हम इलेक्ट्रिक फील्ड देख रहे होते हैं। तो ये नजदीक के पॉइंट पर इलेक्ट्रिक फील्ड की वैल्यू क्या आएगी ये हमें निकालना है इस सीट के कारण। लेकिन हम लोगों के चूंकि सिलेबस में वही पार्ट है तो इसलिए कहीं पर मेंशन नहीं किया जाता है, ठीक है, कि इनफाइनाइटली लार्ज सीट है कि क्या है, बस उसे हम इमेजिन कर लेते हैं यहाँ पर, ठीक है। तो दो बातें हम लोगों ने सीख ली कि जो भी हम लोग चार्ज सीट का ये केस पढ़ते हैं अपने लेवल में, ये इनफाइनाइटली लार्ज होगा, एक बात हो गई। और दूसरी बात, जो भी हम यहाँ पर इलेक्ट्रिक फील्ड निकालते हैं वो नियर पॉइंट पर। और तीसरी बात क्या हो गई कि यहाँ पर जो ये सीट ऑफ चार्ज है ये क्या है, तो यहाँ पर एक सिंगल चार्ज है, यही इधर भी इलेक्ट्रिक फील्ड प्रोड्यूस करेगा और यही उधर भी, इसीलिए इसको एक सिंगल सरफेस की तरह हम ट्रीट करेंगे, ठीक है। अब देखते हैं इसके कारण इलेक्ट्रिक फील्ड क्या हो जाएगी।
जैसे हमने इसे ले लिया कि ये यहाँ पर जो है ये एक शीट ऑफ चार्ज है, मतलब ऐसे चार्ज, ऐसे समझ लो कि चार्ज को जोड़ते चले गए ऐसे, ठीक है, इस तरीके से, और एक चादर जैसी हमने बना ली, ठीक है, तो उसी को हम क्या कह देंगे, शीट ऑफ चार्ज। तो यहाँ पर ये जो शीट ऑफ चार्ज है इसके ऊपर चार्ज हमने दे दिया और पूरे पे इस तरह से प्लस क्यू चार्ज, और इसकी जो सरफेस चार्ज डेंसिटी है उसको हमने मान लिया सिग्मा है। तो अब इसके नियर पॉइंट पर हमें दिखाना है इलेक्ट्रिक फील्ड क्या होगी, तो उसके लिए हम लोग यहाँ पर एक गॉसियन सरफेस मानते हैं। तो यहाँ पर सिलिंड्रिकल गॉसियन सरफेस हम इमेजिन करेंगे, ठीक है, इस तरह से सिलिंड्रिकल गॉसियन सरफेस, और यहाँ पर हमें इलेक्ट्रिक फील्ड निकालनी है इस तरह से, ठीक है। तो ये जो यहाँ पर सरफेस बनाया गया ये क्या है, this is cylindrical Gaussian surface, ठीक है, सिलिंड्रिकल गॉसियन सरफेस। क्योंकि जो भी यहाँ पर लाइंस होंगी वो सीट के यानी कि जो सरफेस होता है उसके हमेशा परपेंडिकुलर जनरेट होती, जैसा भी सरफेस होगा कंडक्टिंग उसके परपेंडिकुलर रहेंगे। तो जो भी इलेक्ट्रिक लाइंस रहेंगी वो ऐसे ही जनरेट होंगी जैसे यहाँ दिखाई गई। तो इलेक्ट्रिक फील्ड ई के बराबर है और यहाँ भी इलेक्ट्रिक फील्ड क्या है, ई के बराबर। तो दोनों जगह पर इलेक्ट्रिक फील्ड सेम यहाँ पर लेंगे हम लोग, ठीक है, जैसे जितनी डिस्टेंस इधर ले ली उतनी डिस्टेंस यहाँ पर ले ली। ये जो यहाँ पर क्रॉस सेक्शन है इसका एरिया हमने एस के बराबर है, तो area vector perpendicular to the surface दिखाते हैं, वो भी एस दिखा दिया, और इधर भी perpendicular and out of surface दिखाएंगे, इधर दिखा देंगे। लेकिन इसमें एक सरफेस और है, ये सिलिंड्रिकल वाला, ये तो एक सरफेस हो गया that is a, ये दूसरा सरफेस हो गया बी, और ये तीसरा सरफेस हो गया सी। जैसे ये सिलेंडर है, ये जो मार्कर है ये सिलिंड्रिकल फॉर्म में है ना, तो इसमें एक ये सरफेस हो गया क्रॉस सेक्शन सर्कुलर, ये सरफेस हो गया, और एक ये सिलिंड्रिकल सरफेस भी तो है। तो ये जो तीसरा सरफेस यहाँ पर जो दिखाया गया ये वाला, ये सिलिंड्रिकल सरफेस है, ठीक है। तो सिलिंड्रिकल सरफेस जो यहाँ पर है इसके लिए हम एक डायरेक्शन नहीं ले सकते, तो इस पर अगर हम एक छोटी सी ऐसे छोटा सा एक एरिया लें तो एरिया कैसे होगा, डीएस परपेंडिकुलर सरफेस के। और यहाँ पर अगर हम इलेक्ट्रिक फील्ड देखें तो इलेक्ट्रिक फील्ड तो ऐसे होगी ना, इस सरफेस के नॉर्मल जनरेट होंगी, तो यहाँ पर इससे मतलब ये जो कंडक्टिंग सरफेस है इसके नॉर्मल जनरेट होंगी, तो यहाँ पर अगर हम इस सिलिंड्रिकल सरफेस के साथ देखेंगे तो वो क्या हो जाएंगी, पैरेलल, ठीक है। जैसे ऐसे लाइंस जनरेट हो रही ना, तो यहाँ इलेक्ट्रिक फील्ड सब कहीं वैसे इलेक्ट्रिक फील्ड दिखाएंगे, कहीं भी दिखाना। तो इन दोनों के बीच एंगल कितना, 90। इसका मतलब सिलिंड्रिकल सरफेस से लिंक फ्लक्स क्या हो जाएगा? जीरो हो जाएगा। तो सिर्फ ए और सी का यहां पर रहेगा, जो भी यहां पर फ्लक्स रहेगा, ठीक है। तो क्लियर हो गया। अब यहां पर ये जो सरफेस यहां दिखाई गई है, तो ये जो क्रॉस सेक्शन होगा, इस क्रॉस सेक्शन में कितना एरिया है, कितना चार्ज है, सॉरी, यहां पर क्रॉस सेक्शनल जो एरिया यहां पर है, तो इसका एरिया तो एस के बराबर ही रहेगा, क्योंकि पूरे सिलेंडर का क्रॉस सेक्शनल एरिया सेम रहेगा। इस क्रॉस सेक्शन के अंदर जो चार्ज है वो मान लिया क्यू के बराबर है, ठीक है। तो अब जरा यहां पर देखो, हमें अप्लाई करना है गॉस लॉ, तो हम लोग यहां पर अप्लाई करेंगे बाय गॉस लॉ। गॉस लॉ क्या यहां पर लिख सकते हैं, फाई नेट, जो नेट फ्लक्स होगा वो charge enclose divided by epsilon naught. मतलब इसी गॉसियन सरफेस से लिंक अगर फ्लक्स निकालेंगे तो क्या लिखेंगे, total flux is equal to Q upon epsilon naught. Total flux में तीन तरह के सरफेस हैं, तो तीनों सरफेस का अलग अलग लिख लेंगे, phi A plus phi B and plus phi C is equal to. अब चार्ज कितना होगा, तो आप देखो चार्ज पर यूनिट एरिया माना गया है सिग्मा, तो यहां पर अगर हम लिखें एरिया और यहां पर हमने लिखा चार्ज, तो यूनिट एरिया पर चार्ज कितना है सिग्मा, तो एस एरिया पर चार्ज कितना हो जाएगा sigma into S and this is Q. देखो यहां पर जो क्रॉस सेक्शन है वहीं पर जितना चार्ज होगा वही चार्ज काउंट करेंगे, पूरा एरिया नहीं लेना है आपको इस सिलेंडर का, क्योंकि आप ऐसे सोचो जैसे ये सीट है, जैसे हम हाथ जो दिखा रहे हैं अपना, ठीक है, इसको हमने सीट मान लिया, इसी पर चार्ज है यहाँ पर। तो अगर हम क्रॉस ये सिलेंड्रिकल गॉसियन सरफेस बनाए तो ये ऐसे ही तो है, ये क्या हो गया सिलेंड्रिकल गॉसियन सरफेस। तो अगर हम देखें तो जितना ये क्रॉस सेक्शन यहां आएगा उसी में जो चार्ज होगा वही तो चार्ज यहां पर पूरे से इनक्लोज हो जाएगा, बाकी तो कहीं चार्ज ही नहीं। जैसे अगर आप सोचो यहां यहां कहीं चार्ज होगा, यहां यहां कहीं नहीं, सिर्फ क्रॉस सेक्शन में चार्ज है। तो यहां पर जो क्रॉस सेक्शन है वो एस है, यूनिट एरिया पर चार्ज कितना है सिग्मा, तो फिर एस एरिया पर सिग्मा इंटू एस हो जाएगा, और उसी को हम क्या कहेंगे, charge enclosed by the Gaussian surface, ठीक है। तो यहां पर क्यू की जगह पर क्या लिख देंगे, sigma S divided by epsilon naught. अब ये फाई ए जो है वो क्या हो जाएगा, ई इंटू एस। जैसे अगर हम फ्लक्स देखें तो फ्लक्स क्या हो जाएगा, फ्लक्स जो होता है वो E into S into cos theta होगा, तो थीटा तो यहाँ जीरो हो जाएगा ना, ई और एस दोनों सेम डायरेक्शन में, तो ई एस यहां पर क्या हो जाएगा कॉस जीरो, कॉस जीरो की वैल्यू वन, तो ई इंटू एस हो जाएगा, ठीक है। बी अगर हम लोग देखें यहां पर तो बी से लिंक जो फ्लक्स हो जाएगा वो क्या हो जाएगा जीरो, और फिर फाई सी यहां पर है, अगेन ई इंटू एस हो जाएगा, ठीक है।
एक स्टूडेंट ऑनलाइन में कोई पढ़ता है, उसने हमसे पूछा था, मैग्नेटिज्म में भी हम लोग पढ़ते हैं फ्लक्स, तो बी डॉट ए, जैसे यहाँ ई ए है, ई डॉट एस या ई डॉट ए, ठीक है, बी डॉट एस हो गया फॉर्म यहाँ पर, दूसरा हो गया बी एस कॉस थीटा, और तीसरा उसने लिखा था फार्मूला बी इंटू एस। फिर उसने क्वेश्चन पूछा था ये वाला फार्मूला तो कहीं आपने लिखवाया ही नहीं, खाली यही दो तो लिखवाया, ये कहां से आ गया? अब हम क्या समझा दें, बता दो तुम क्या समझा दें, मतलब इतना भी नहीं समझ में आ रहा है कि अगर थीटा की वैल्यू जीरो डिग्री होगी तो कॉस जीरो वन हो जाएगा, तो बी इंटू एस ही तो आएगा। ऑनलाइन, ऑनलाइन का रिजल्ट यहां पर आ गया था तो मुझे याद आ गया, ठीक है, बाकायदा वो स्क्रीनशॉट लेकर भेजा है मुझे। तो यहां पर क्या हुआ, नहीं नहीं पता नहीं कौन था। यहां पर two E S is equal to sigma S divided by epsilon naught, ये आ जाएगा। तो ये यहां पर जो एस है ये कैंसिल हो जाएगा, तो यहां से क्या आ जाएगा, E is equal to sigma divided by two epsilon naught, ठीक है, ये इलेक्ट्रिक फील्ड हो जाएगी। इस इलेक्ट्रिक फील्ड के फार्मूले में आप देखो तो यहां पर कहीं डिस्टेंस आपको नजर आ रही है? नहीं। इसका मतलब यहां पर क्या हुआ कि किसी भी इनफाइनाइटली लार्ज सीट के नियर पॉइंट पर जो इलेक्ट्रिक फील्ड होगी वो कहीं सेम होगी, यानी कि यूनिफॉर्म इलेक्ट्रिक फील्ड होगी, वो डिस्टेंस पर डिपेंड नहीं करेगी। जैसे आप यहां देखेंगे, यहां देखेंगे, यहां देखेंगे, सब कहीं इलेक्ट्रिक फील्ड क्या रहेगी, सेम। तो इसी तरह से जो यूनिफॉर्म इलेक्ट्रिक फील्ड जैसे हम लोग दिखाते हैं ना ऐसे, तो वो यूनिफॉर्म इलेक्ट्रिक फील्ड आपको ऐसे इमेजिन कर सकते हैं कि यूनिफॉर्म इलेक्ट्रिक फील्ड अगर कहीं हमें जनरेट करनी है तो हम एक प्लेन सीट ऐसे रख दें, यही चार सीट ऐसे रख दो, तो यहां से जो फील्ड जनरेट होगी वो कैसी होगी, यूनिफॉर्म होगी, क्योंकि सब कहीं एक जैसी फील्ड होगी, चाहे यहां देखो, चाहे यहां देखो, चाहे यहां देखो, यहां देखो, सब कहीं एक जैसी फील्ड। ठीक है, नोट करेंगे। इसके नीचे थोड़ा सा एक लाइन और लिखनी रहेगी, नोट कर लिया ना आपने? कितना टाइम लगाते हो नोट करने?
देखो, if total charge Q, capital Q लिखेंगे, if total charge capital Q, क्योंकि स्मॉल क्यू यहां पर मान चुके हैं पहले से, वरना कोई प्रॉब्लम नहीं होती small Q capital. If total charge Q capital Q is distributed, is distributed on area A, capital A, on area A of sheet, of sheet, then, then उसी के आगे लिख लेंगे, then sigma is equal to, जैसे अगर हम सिग्मा की बात करें तो चार्ज पर यूनिट एरिया होगा ना, तो sigma is equal to Q divided by A, total charge upon total area, and therefore E is equal to क्या हो जाएगा, Q divided by two epsilon naught A. मतलब अगर हम चार्ज और एरिया के टर्म में लिखें तो यही फॉर्मूला हो जाएगा Q upon two epsilon naught A, और अगर हम सिग्मा के टर्म में लिखें तो सिग्मा अपान टू एप्सिलॉन रहेगा सिर्फ। अब देखो, आप एक चीज यहां पर समझो कि आप ये भूल जाओ कि ये कंडक्टर है कि नॉन कंडक्टर है। मतलब ये आपके दिमाग में कंफ्यूजन हो जाता है कि कंडक्टर होगा तो क्या होगा, नॉन कंडक्टर होगा तो क्या होगा। आप वो भूल ही जाओ कि कंडक्टर है कि नॉन कंडक्टर है। आप ये याद रखो कि अगर एक सिंगल सरफेस है, अब वो चाहे कंडक्टिंग हो चाहे वो नॉन कंडक्टिंग हो, वो तो हमने समझाने के लिए आपको बता दिया था कि एक नॉन कंडक्टर लिया, उसके अंदर हमें चूंकि सीट ऑफ चार्ज समझाना था, सीट ऑफ चार्ज जो है इसे समझाना था, इसलिए हमने ऐसा किया था यहां पर। लेकिन अब आप सब भूल जाओ कि ये कंडक्टर है कि नॉन कंडक्टर। आप सिर्फ ये सोचो कि एक सिंगल सीट है, वो चाहे कंडक्टिंग हो चाहे नॉन कंडक्टिंग, लेकिन सिर्फ सिंगल सरफेस है। अगर एक सिंगल सीट है, एक सिंगल सरफेस है, तो एक सरफेस के कारण जो भी इलेक्ट्रिक फील्ड होगी वो क्या होगी, सिग्मा अपान टू एप्सिलॉन, और क्यू के टर्म में Q upon two epsilon naught है। तो ये तो दोनों एक ही बातें हैं, बस ये क्यू के टर्म में सिग्मा के टर्म में। तो एक याद कर लो कि अगर एक सिंगल सरफेस है तो उसके कारण sigma upon two epsilon naught रहेगा यहां पर इलेक्ट्रिक फील्ड, ठीक है। अब देखते हैं इसी को लेकर electric field near a charged conducting surface, कि अगर हम किसी कंडक्टिंग सरफेस को चार्ज देते हैं, जैसे अभी हमने नॉन कंडक्टर लेकर समझाया था सिंगल सरफेस, लेकिन अगर हम किसी कंडक्टिंग सरफेस को चार्ज देंगे तब वहां पर क्या होगा, electric field near a charged conducting surface. देखो जब कोई कंडक्टिंग सरफेस होगा तो उसमें होगा क्या, इनफाइनाइटली लार्ज की हम लोग बात करते हैं, इसलिए हम ऊपर नीचे जो एजेस होंगी उनकी बात नहीं करते हैं, ठीक है। तो यहां पर जैसे एक बड़ी सी सीट हमने दिखा दी, इनफाइनाइटली लार्ज सीट।
ठीक है, ये इस तरह से एक शीट है। तो एक साइड से ऐसे आप देख रहे हैं तो थोड़ा सा ये वाला सरफेस भी दिख रहा है और इसकी जो एज है वो भी दिख रही है। तो जब हम इसके ऊपर चार्ज देंगे तो कोई भी कंडक्टर है उस पर अगर आप चार्ज देंगे तो हमेशा बाहर की तरफ भागेगा। हमने लास्ट टाइम पे आपको बताया भी था कि वो हमेशा दूर भागने की कोशिश करता है जिससे कि उसकी पोटेंशियल एनर्जी कम हो जाए। तो यहां पर चार्ज अगर अंदर भी दोगे तो रुकेगा नहीं, क्योंकि ये क्या है, कंडक्टर। तो कंडक्टर पर अगर आपने चार्ज दिया तो चार्ज इधर भागेगा, इस सरफेस पर आ जाएगा, क्योंकि चार्ज दोनों, जैसे पॉजिटिव चार्ज आपने दिया तो वो चार्ज यहां पर एक दूसरे को रिपेल करेगा, तो ये चार्ज इधर जाएगा और पीछे वाले सरफेस पर चला जाएगा। ठीक है, जैसे ये कंडक्टर मान लो ऐसे है, तो अगर आपने इसको कहीं भी चार्ज दे दिया तो वो चार्ज दूर की तरफ भागना चाहेगा। ठीक है, तो इधर भागेगा और इधर साइड में भागेगा, बाकी ये तो इनफाइनाइटली लार्ज है तो एज की हम बात नहीं करते। तो इधर भाग, क्योंकि रिपेल करेगा ना, तो रिपेल करेगा तो दोनों तरफ चार्ज आ जाएगा। तो आपने चार्ज एक जगह दिया, लेकिन यहां पर हुआ क्या, क्योंकि ये कंडक्टर था तो इसमें चार्ज इधर भी आ गया और इधर भी आ गया, तो इसमें कितनी सरफेस बन गई, दो सरफेस डेवलप हो गई। मतलब कंडक्टर में अगर आपने चार्ज दिया तो उसमें ऑटोमेटिकली दो सरफेस डेवलप हो गई। तो हमें यह पता है कि एक सरफेस की इलेक्ट्रिक फील्ड क्या होगी, सिग्मा अपान टू एप्सिलॉन। ठीक है, तो sigma upon two epsilon naught एक, एक की होगी, तो वैसे ही दूसरे वाले की भी हो जाएगी। अब इसको लेकर हमें नेट इलेक्ट्रिक फील्ड बतानी है। तो ये जो डायग्राम बनाया गया, ये डायग्राम नॉर्मली किसी भी क्वेश्चन वगैरह में देखेंगे तो ऐसे नहीं बनाया जाता है, ये डायग्राम बस ऐसे दिखा दिया जाता है फ्रंट से, मतलब ऐसे एज जो है वो सिर्फ आपको दिखाई जाती है ऐसे। ठीक है, तो ये है सीट, ये है ऐसा, लेकिन अगर हम हल्का सा जैसे ये है, ठीक है, तो अगर हम हल्का इधर साइड से देखें तो हमें ये सरफेस भी दिख रही है और ये भी दिख रहा है। ठीक है, अगर ऐसे हल्का साइड कर दें, लेकिन एकदम ऐसे कर दें, ठीक है, तो क्या होगा, एकदम सामने से अगर आप देखो तो सिर्फ आपको क्या दिखेगा, ये एज दिखेगी। तो इसे ऐसे ही दिखाया जाता है यहां पर। तो इसमें ये हो गई एक एज, मतलब इधर का एक सरफेस हो गया तो इस पर पॉजिटिव दिखा दिया गया, एक इधर हो गया इस पर भी पॉजिटिव दिखा दिया गया, इस वन लिया इसे हमने टू मान लिया, इस पर भी सरफेस चार्ज डेंसिटी सिग्मा और इस पर भी सिग्मा, मतलब सिग्मा क्या है, वो तो पर यूनिट एरिया चार्ज है ना, तो चार्ज पर यूनिट एरिया क्या है, सिग्मा के बराबर। तो ये इसका इक्विवेलेंट डायग्राम बन गया। अब दो पॉइंट है हमारे पास, एक पॉइंट है अंदर पी डैश और एक पॉइंट है बाहर, इसके नियर पॉइंट पर पी बाहर की तरफ। अब इन दोनों पॉइंट्स पर हमें इलेक्ट्रिक फील्ड बताना है क्या हो जाएगी। ठीक है, तो अगर हम दो सरफेस मान रहे हैं।
तो दोनों सरफेस एक ही जैसी हैं, तो दोनों की फील्ड एक जैसी रहेगी, लेकिन हम उसे वन और टू लिखेंगे जिससे आपको समझ में आ जाए किसके कारण कौन सी फील्ड लिखी गई। तो अगर हम वन के कारण लिखें तो हमने बता रखा है कि पॉजिटिव चार्ज के कारण किसी भी पॉइंट पर इलेक्ट्रिक फील्ड देखेंगे तो चार्ज से अवे जो हेड बनेगा दूर की तरफ, तो अगर इसके कारण हम यहां पर बनाएंगे तो इधर साइड में बनाएंगे, दैट इज ई वन, और इसके कारण अगर हम यहां पर बनाएंगे तो इससे दूर, तो ई टू ऐसे बनाएंगे हम लोग, ठीक है। तो यहां पर जो P पॉइंट है वहां पर इलेक्ट्रिक फील्ड इस तरह से हो जाएंगी अपोजिट डायरेक्शन में, वन की फील्ड इधर और टू की फील्ड इस साइड में, ठीक है ना। और ऐसे ही अगर हम इस P पॉइंट पर दिखाएंगे तो ये जो वन है उस कारण इलेक्ट्रिक फील्ड ऐसे दिखाएंगे, दैट इज ई वन, जो टू है इससे भी तो दूर ही दिखाएंगे ना आप, तो टू की जो इलेक्ट्रिक फील्ड होगी वो भी इसी डायरेक्शन में हो जाएगी, दैट इज ई टू, ठीक है। तो यहां पर दोनों इलेक्ट्रिक फील्ड जो है वो इसी तरीके से हम लोग दिखा देंगे E one and E two, ठीक है। तो अब E1 E2 की वैल्यूज तो बराबर ही होंगी, यहां पर वैल्यूज तो अलग अलग नहीं होंगी, ये भी E1 E2 है और ये भी यहां पर E1 E2, बट अंतर क्या है, ये दोनों अपोजिट हैं। तो यहां चूंकि दोनों फील्ड बराबर होंगी इसलिए फील्ड क्या हो जाएगी, जीरो। और हमें पता भी है कि चार्ज कंडक्टर के अंदर इलेक्ट्रिक फील्ड क्या होती, जीरो। हम लोगों ने ये वाला भी देखा था, इसमें भी प्रूफ किया था इलेक्ट्रिक फील्ड क्या थी, जीरो, जिसमें चार्ज ऐसे डिस्ट्रीब्यूट किया गया था स्फेरिकल सेल वाला केस, ठीक है। तो चार्ज कंडक्टर के अंदर इलेक्ट्रिक फील्ड जीरो हो जाएगी, ठीक है। बी पॉइंट जो है यहां पर अगर हम बात करें तो इलेक्ट्रिक फील्ड सेम डायरेक्शन में और ऐड हो जाएंगे, तो हम लोग यहां पर दोनों बातें लिख लेंगे। डायग्राम तो बना ही दिया गया है यहां पर। यहां पर पहले लिखेंगे एट पॉइंट पी डैश, पहले इनसाइड वाले की बात कर लें। At point P dash net electric field, net electric field E is equal to E1 minus E2, that is sigma upon 2 epsilon naught। एक सरफेस के कारण sigma upon 2 epsilon naught, ऐसे दूसरे के कारण भी sigma upon 2 epsilon naught and that is equal to 0। तो जो नेट इलेक्ट्रिक फील्ड इनसाइड मतलब P डैश वाले पॉइंट पर होगी वो क्या होगी, जीरो हो जाएगी, ठीक है।
तो फिर नियर चार्ज कंडक्टिंग सरफेस क्या हो जाएगा, E is equal to sigma upon epsilon naught. तो यहाँ पर <clears throat> लिख दिया गया near charge conducting surface sigma upon epsilon naught. देखो यहाँ पर समझाने के लिए जो यूज किया जाता है वो ऐसे ही सरफेस, प्लेन सरफेस ऐसे यूज की जाती, लेकिन अगर आप ये वाला फार्मूला देखो तो इसमें क्या कोई शेप या साइज की बात हो रही, कोई बात नहीं हो रही, चाहे वो जैसा सरफेस हो, सिर्फ ये कहा गया वो चार्ज्ड कंडक्टिंग सरफेस है, मतलब चार्ज किया हुआ कंडक्टिंग सरफेस, एक ऐसा सरफेस जिसको आपने चार्ज दे रखा है, तो उसके नियर पॉइंट पर sigma upon epsilon naught field होगी और उसका शेप साइज चाहे जैसा हो उससे कोई प्रॉब्लम यहां पर नहीं है, ठीक है। तो ऐसा नहीं कि सिर्फ ये प्लेन सरफेस ऐसा ही होना चाहिए तब ये फार्मूला लगेगा, ये फार्मूला आप किसी भी टाइप के सरफेस के लिए अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है। नेक्स्ट यहां पर हम लोग देखते हैं एक पॉइंट नोट में लिख, लिखना है हम लोगों को, उसी के नीचे एक हेडिंग पड़ी है नोट, तो उसमें हम लोग देख लेते हैं पहले। जैसे एक यहां पर इस तरह से कोई भी स्फीयर हमने ले लिया और इसकी रेडियस सपोज कर लिया आर के बराबर, ठीक है। ये स्फीयर है और इसके ऊपर हमने चार्ज ऐसे दे दिया यहाँ पर प्लस, ठीक है। तो चार्ज यहाँ पर दे दिया गया प्लस क्यू चार्ज। तो अगर हम इसके सरफेस पर पोटेंशियल लिखें तो हमें पता है formula one upon four pi epsilon naught Q divided by R. अगर हम ये चार्ज जो है उसे हम सिग्मा के टर्म में रखें, ठीक है, जैसे यहां पर चार्ज क्यू है लेकिन जो सरफेस चार्ज डेंसिटी है वो सपोज कर लिया सिग्मा के बराबर है, तो हमें पता है कि जो सिग्मा है वो क्या होता है, चार्ज अपान एरिया। तो charge is equal to sigma into area हो जाएगा, मतलब चार्ज की जगह पर हम लिख सकते हैं sigma into four pi R square, ठीक है, एंड डिवाइडेड बाई ये वाला आर आ गया है।
अब इसमें देखो क्या कैंसिल हो रहा है, फोर पाई, फोर पाई कैंसिल हो रहा है और एक आर कैंसिल हो जाएगा, तो यहां बचेगा सिग्मा इंटू आर। तो हमने सिग्मा इंटू आर को लिखा यहां पे और ये एप्सिलॉन नॉट इधर ट्रांसफर होगा, ठीक है। तो हम क्या लिखेंगे, एप्सिलॉन नॉट इंटू वी। ये पूरी क्वांटिटी कांस्टेंट रहेगी, ठीक है। तो अब आपको यहां पर यह समझना है कि यार एप्सिलॉन नॉट तो ठीक है, कांस्टेंट है, पोटेंशियल कैसे कांस्टेंट रहेगा? तो पोटेंशियल हमें पता है कि ये सरफेस कंडक्टिंग है, तो ज-, ये सरफेस अगर कंडक्टिंग सरफेस है तो हमें पता है कि चार्ज्ड कंडक्टर अगर कोई भी होगा तो वो हमेशा एक ईपीएस होगा, इक्विपोटेंशियल सरफेस बताया गया था ना, क्योंकि इस पर अलग-अलग जगह पर पोटेंशियल अलग हो ही नहीं सकता, क्योंकि अगर पोटेंशियल डिफर कर गया तो चार्ज मूव कर जाएगा और पोटेंशियल सेम कर देगा। तो इसका मतलब यहां पर क्या हुआ कि हम लिख सकते हैं यहां पर V is equal to constant because charged conducting conductor, charged conductor will be an EPS, will be an EPS, equipotential surface होगा। जो चार्ज कंडक्टर है वो एक क्या होगा, ईपीएस। तो इसलिए V constant और एप्सिलॉन नॉट तो पहले से ही पता है कांस्टेंट है, तो इसका मतलब सिग्मा आर की वैल्यू क्या हो गई, कांस्टेंट हो गई, एंड देयरफॉर हम लिख सकते हैं sigma is inversely proportional to R. ये एक रिजल्ट हमें मिला यहाँ पर जो ये बता रहा है कि जैसे हमने स्फीयर लेकर सॉल्व कर लिया, अब यहां से हमें रिजल्ट पता चल गया। रिजल्ट क्या है, sigma inversely proportional to R. मतलब अगर कोई ऐसा सरफेस है जिसमें रैंडम तरीके से वहां पर रेडियस है, मतलब आर्बिट्रेरी शेप में दे दिया गया कोई भी, तो वहां पर आर कहीं कम है कहीं ज्यादा है, तो वहां पर सिग्मा भी चेंज हो जाएगा। जैसे ये इसमें सब कहीं आर सेम है तो सब कहीं सिग्मा भी क्या रहेगा, सेम। लेकिन अगर इसी को हम ऐसा कोई सरफेस बना दें जिसमें कहीं आर कम हो कहीं ज्यादा हो, तो ऐसी कंडीशन में क्या होगा, जहां आर कम होगा वहां सिग्मा ज्यादा होगा, जहां आर ज्यादा है वहां पर सिग्मा कम हो जाएगा, ठीक है। तो जैसे हमने यहां पर एक ऐसे ले लिया, कोई भी रैंडम शेप में ऐसे ले लिया, और इसमें हमने यहां पर दे दिया प्लस चार्ज, ठीक है। तो इसके नियर पॉइंट पर कहीं पर, जैसे यहां पर हमने पॉइंट ले लिया, तो ये भी यहां पर कंडक्टर ही है, चार्ज्ड कंडक्टर, और ये क्या होगा, ईपीएस होगा, ठीक है, इक्विपोटेंशियल सरफेस भी रहेगा। तो यहां पर अगर हमने ले लिया तो इससे परपेंडिकुलर, देखो हमने यहां पर सरफेस के परपेंडिकुलर दिखाया, ठीक है। तो यहां पर परपेंडिकुलर इलेक्ट्रिक फील्ड रहेगी और इसकी वैल्यू क्या होगी, सिग्मा अपान epsilon. अभी हम लोगों ने यही तो देखा था, चार्ज कंडक्टिंग सरफेस के नियर पॉइंट पर इलेक्ट्रिक फील्ड ये होगी, ठीक है। और ये इंप्लाई कर रहा है that is E is directly proportional to sigma, और सिग्मा होगा इनवर्सली प्रोपोर्शनल टू आर। मतलब क्या होगा कि जहां पर आर कम है वहां पर सिग्मा ज्यादा होगा, वहां इलेक्ट्रिक फील्ड ज्यादा होगी, जहां पर आर ज्यादा होगा वहां पर सिग्मा कम होगा और ई भी कम होगा। तो ये रैंडम शेप में इस तरीके से हम लोग देखेंगे। नोट कर लेंगे पूरा ये नोट। आर को यहां पर हम रेडियस ऑफ कर्वेचर बोलेंगे, रेडियस ऑफ कर्वेचर। नोट कर लिया ना। तो यहां पर एक चीज और आप समझ लो, जैसे हम लोगों ने ये ऐसे भी दिखाया था तो इसमें कितने सरफेस थे, दो सरफेस थे यहां पर। अगर हम इसकी बात करें तो इसमें कितने सरफेस, दो या एक, एक सरफेस, एक एक पे हमारा रिस्पांस देख के दो बोल दिया। यहां पर भी दो ही सरफेस होंगे, ठीक है, क्योंकि हमने यहां दो सरफेस इमेजिन किए थे, तभी तो इसके नियर पॉइंट पर इलेक्ट्रिक फील्ड हमने लिखा था सिग्मा अपान एप्सिलॉन not. और अगर हम यहां देखें तो यहां पर भी तो सिग्मा अपान एप्सिलॉन not ही लिखा गया, तो इसका मतलब ये भी इक्विवेलेंट टू टू सरफेस होगा। आप यहां पर एक लाइन ड्रॉ कर दो, ठीक है, तो यहां पर क्या हो जाएगा, एक सरफेस ये और एक सरफेस ये हो जाएगा, तो ये दो सरफेस की तरह बिहेव करेगा। तो आप यहां पर इस चीज को ध्यान दो कि जैसे ऐसे कैसा भी रैंडम शेप बना दिया गया, तो इसे अगर आप ऐसे कट कर रहे हैं तो ये दो सरफेस की तरीके से है, ठीक है। आप चाहे जहां से कट कर दो, आप इतना पार्ट ऐसे कट कर दो, ठीक है, ऐसे, तो ये एक सरफेस हो गया और ये दूसरी सरफेस हो गई, ठीक है। तो ये दो सरफेस की तरह बिहेव करेगा। एक है, जैसे आपने ये ऐसे यहां पर कट निशान लगा दिया तो ये एक सरफेस हो गया और ये इधर का ये दूसरा सरफेस हो गया, ठीक है। तो ये जो क्लोज्ड वाला है ये दो सरफेस की तरह बिहेव करेगा। लेकिन अगर हम इतना पार्ट इसमें हटा दें।
अब, अब ये सिंगल सरफेस बन गया क्योंकि ये ओपन हो गया ना, ऐसे इतना पार्ट हमने हटा दिया, तो ये जो पार्ट है ये अब सिंगल सरफेस की तरह बिहेव करेगा। तो जैसे अगर हम कोई ऐसा सरफेस है उसको पूरा ऐसे बंद कर दें तब तो ये टू सरफेस की तरह बिहेव करेगा, लेकिन अगर हमने इसको ओपन कर दिया तो ये सिंगल सरफेस की तरह फिर बिहेव करेगा। तो अगर हमने इतना चाहे छोटे से छोटा चाहे जितना भी पार्ट आप इसमें से हटा देंगे तो अब इसका बिहेवियर कैसा हो जाएगा, सिंगल सरफेस जैसा हो जाएगा यहाँ पर, ठीक है। जैसे यहाँ पर एक ये आपको सरफेस दिखाया गया है, चार्ज्ड कंडक्टर है। अब इसमें अलग-अलग तरह से आपको दिख रहे हैं कर्वेचर। जैसे अगर आप यहाँ पर देखो तो ये ए पॉइंट हमने इमेजिन कर लिया इस लोकेशन को, यहां पर अगर आप देखो तो इसे हमने यहां पर बी पॉइंट मान लिया और यहां पर एक पॉइंट हमने सी पॉइंट मान लिया। इन तीनों पॉइंट में एक डिफरेंस है और वो डिफरेंस है रेडियस ऑफ कर्वेचर का। आपको हमने रेडियस ऑफ कर्वेचर के बारे में बताया था प्रोजेक्टाइल मोशन में। प्रोजेक्टाइल मोशन में जब रेडियस ऑफ कर्वेचर आपको बताया जा रहा था तो वहां बताया था कि अगर कोई फ्लैट सरफेस है तो उसका आर कम होगा या ज्यादा, उसका आर ज्यादा होगा, और अगर पॉइंटेड है तो कम होगा। मतलब पॉइंटेड एंड है अगर, जैसे इस तरह से ये पॉइंटेड हो गया ना, तो अगर ये पॉइंटेड एंड है तो इसका आर जो होगा वो स्मॉल होगा, ठीक है। It implies that small r, radius of curvature small होगा, क्योंकि अगर आप यहां पर देखें तो हमने क्या बताया था कि इसको लेकर आप एक इस यहां पर सर्कल बनाएंगे, तो अगर आपने इसको लेकर एक सर्कल बनाया तो वो सर्कल छोटा सा ही तो बनेगा, तो इसका जो रेडियस ऑफ कर्वेचर होगा वो छोटा होगा। लेकिन अगर यहीं पर फ्लैट सरफेस है, ये कैसा है, फ्लैट, फ्लैट सरफेस, तो फ्लैट सरफेस में अगर इतना पार्ट लेकर आप यहां पर एक इस तरह से सर्कल बनाएंगे, ठीक है, तो इसका जो रेडियस ऑफ कर्वेचर हो जाएगा वो बड़ा होगा, आर बड़ा हो जाएगा। तो फ्लैट सरफेस दिखाएगा लार्ज are को, लार्ज रेडियस आर का मतलब रेडियस ऑफ कर्वेचर, ठीक है। तो ये पॉइंट हमने आपको प्रोजेक्टाइल मोशन में बताया था, तो ये ध्यान रखना कि पॉइंटेड है तो small radius of curvature, flat है तो लार्ज रेडियस ऑफ कर्वेचर। अब आप यहां पर देखो कि जैसे इसमें क्या-क्या रिजल्ट्स निकल सकते हैं। जैसे पहला पॉइंट अगर आप देखें तो ए बी सी तीनों के जो पोटेंशियल्स होंगे वो सेम होंगे।
होंगे कि नहीं? क्योंकि ये चार्ज कंडक्टर है तो चार्ज कंडक्टर तो ईपीएस होगा, तो इसलिए तीनों जगह पर पोटेंशियल सेम आएगा, because charge conductor will be EPS, ठीक है, इक्विपोटेंशियल सरफेस हो जाएगा, तो इसलिए तीनों जगह पोटेंशियल सेम आएगा। लेकिन अगर हम सिग्मा की बात करें, ठीक है, तो सिग्मा क्या होता है? Sigma inversely proportional to R, और ये इंप्लाई करेगा आर सबसे कम यहां पर है, तो जहां आर सबसे कम होगा तो वहां पर सिग्मा सबसे ज्यादा होगा, that means sigma A greater होगा। फिर अगर आप इन दोनों में देखो तो यहां रेडियस ऑफ कर्वेचर थोड़ा सा है, ठीक है, यहां है इससे तो ज्यादा ही है, लेकिन ये तो बहुत फ्लैट है, तो हमने क्या लिखा, जितना फ्लैट होगा उतना ही लार्ज आर हो जाएगा। तो इन दोनों में अगर कंपेयर करें तो इसका आर कम होगा जबकि इसका आर बहुत ज्यादा होगा, ठीक है। तो इसके बाद दूसरे नंबर पर जिसका आर कम है वो क्या है, बी, तो दूसरे नंबर पर आएगा बी, और जिसका आर सबसे ज्यादा है वहां सिग्मा सबसे कम हो जाएगा, दैट मीन्स यहां पर हो जाएगा सिग्मा सी, ठीक है। तो जो सरफेस चार्ज डेंसिटी है वो आपने कंपेयर कर ली आर को लेकर, ठीक है। तो जहां आर कम था वहां सिग्मा ज्यादा, जहां आर सबसे ज्यादा है वहां पर सिग्मा सबसे कम। और इसी तरीके से अगर हम देखें तो इलेक्ट्रिक फील्ड अगर नियर पॉइंट पर देखेंगे तो नियर पॉइंट पर इलेक्ट्रिक फील्ड क्या होगी, sigma divided by epsilon. It implies that E is directly proportional to sigma, and this implies that जहां सिग्मा ज्यादा वहां ई भी ज्यादा, that means E A is greater than E B is greater than E C. मतलब जो नियर पॉइंट है वहां पर इलेक्ट्रिक फील्ड अगर हम कंपेयर करें तो ए पर सबसे ज्यादा, बी पर सबसे कम, मतलब कम, और सी पर सबसे कम हो जाएगी, ठीक है। नोट कर लेंगे इसे। वही जो नोट वाला पॉइंट चल रहा था उसी में आगे लिखना है।
ये जो भी हम लोग सब पढ़ रहे हैं बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है। यहाँ से क्वेश्चंस ऐसे ही इसी टाइप से क्वेश्चंस बनाए जा सकते हैं, मतलब न्यूमेरिकल नहीं, इस टाइप से जैसे यहाँ पर कंपेयर करने वाला दे दिया गया, या फिर यहाँ सिग्मा को कंपेयर करने वाला दे दिया। अभी पूछा भी गया था दो साल पहले क्वेश्चन, तो आप थोड़ा सा ध्यान रखेंगे यहाँ पर जो भी चीजें बताई गई। नेक्स्ट हम लोग देखते हैं electric field due to an infinitely long straight uniform charged wire. हमने आपको इससे पहले जब कराया था तो वहां पर हमने बताया था कि एक केस हम लोगों ने ये सर्किल वाला किया था, रिंग वाला, और एक हमने आर्क वाला केस किया था, और वहीं पर हमने बताया था कि एक वायर का स्ट्रेट लाइन वाला भी केस होता है, लेकिन वो फाइनाइट और इनफाइनाइट दोनों होते हैं, लेकिन हम लोगों के सिलेबस में सिर्फ इनफाइनाइट लेंथ वाला केस है, ठीक है। इस पर बेस्ड क्वेश्चन पूछा गया था नीट में, नीट में पूछा गया था क्वेश्चन 2019 में, ठीक है। तो ये क्वेश्चन जो यहाँ पर लास्ट में वो क्वेश्चन दे दिया है हमने, ठीक है, तो ये क्वेश्चन इसी पर इनफाइनाइट वाले पर पूछा गया था। Electric field due to an infinitely long straight uniformly charged wire, infinitely long wire ऐसे हमने शॉर्ट में लिख दिया बस, ठीक। तो इनफाइनाइटली लॉन्ग वायर के नियर पॉइंट पर यहां पर हमें इलेक्ट्रिक फील्ड देखना है क्या हो जाएगी। तो इसमें जैसे इस तरह से इस पर प्लस चार्ज यहाँ पर डिस्ट्रीब्यूट कर दिया गया। चार्ज पर यूनिट लेंथ जो है वो है लैम्डा, ठीक है। लैम्डा क्या है? Lambda is the charge per unit length, charge per unit length, ठीक है। तो अब अगर देखें तो ये भी एक तरह का एक मतलब एक सरफेस अगर आप मान लें, स्मॉल सरफेस, थिन सरफेस, क्योंकि लाइन है ऐसे, तो यहाँ से भी तो जो भी इलेक्ट्रिक फील्ड लाइंस जनरेट होंगी वो ऐसे थोड़े होंगी, ठीक है। भले ये सरफेस होता चाहे ये लाइन है, तब भी यहाँ पर परपेंडिकुलर ही लाइंस जनरेट होंगी। तो जो भी लाइंस होंगी परपेंडिकुलर, इसका यहाँ पर जो हम लोग गॉसियन सरफेस बनाएँगे अगेन सिलेंड्रिकल। गॉसियन सरफेस लेने का तरीका क्या होता है, हालाँकि जितना है वो हम लोग को ध्यान ही रखना पड़ता है, ठीक है, लेकिन गॉसियन सरफेस लेने का जो तरीका होता है वो ये होता है कि आपको सिमेट्री मिलनी चाहिए, ठीक है, सिमेट्रिकल सरफेस हो। जैसे यहाँ पर अगर आप ऐसे ले लें, ठीक है, और ये प्लस है और इसमें आप सोचे हम स्फेरिकल ले लें, तो ये सही नहीं है। रीजन क्या है, इसमें अगर आप देखेंगे तो यहाँ एरिया वेक्टर ऐसे हो जाएगा, इलेक्ट्रिक फील्ड ऐसे हो जाएगी, यहाँ पर दोनों सेम डायरेक्शन में हो जाएँगे, यहाँ पर ऐसे हो जाएगा, एरिया वेक्टर परपेंडिकुलर और इलेक्ट्रिक फील्ड तो ऐसे रहेगी। तो ये सिमेट्रिकल नहीं दिख रहा है, सब कहीं एरिया वेक्टर भी वेरिएबल हो रहा है और साथ में यहाँ पर जो इलेक्ट्रिक फील्ड ये जो है एरिया वेक्टर यहाँ पर वेरिएबल हो रहा है, साथ में एंगल भी चेंज होता जा रहा है, तो इसलिए ये सिमेट्री का केस नहीं बनेगा। तो इसलिए हम लोग यहाँ पर ऐसे सरफेस नहीं ले सकते, ऐसा सरफेस लेंगे कि वहाँ सिमेट्रिकल सिचुएशन बने। लेकिन अगर हम सिलेंड्रिकल ले रहे हैं, सरफेस हमने यहाँ पर सिलेंड्रिकल अज्यूम कर लिया, तो इसमें हम कहीं पर भी इलेक्ट्रिक फील्ड देखेंगे तो इलेक्ट्रिक फील्ड कैसे रहेगी, नॉर्मल, इस तरह से। हम अगर हम एक छोटा सा यहाँ पर एरिया एलिमेंट लेंगे तो एरिया एलिमेंट और जो इलेक्ट्रिक फील्ड है वो कैसे रहेंगे, सेम डायरेक्शन में रहेंगे। ये उसमें हमने नहीं बनाया है डायग्राम में, ये ऐसे समझाने के लिए बना रहे हैं, बनाने की जरूरत नहीं है क्योंकि डायरेक्ट करेंगे इसे हम लोग, ठीक है। और यहाँ पर इलेक्ट्रिक फील्ड इधर साइड में देखेंगे तो भी यहाँ पर आर डिस्टेंस पर इलेक्ट्रिक फील्ड ऐसे हो जाएगी, ठीक है। कहीं पर भी देखेंगे ऐसे, और जो एरिया लेंगे, ऐसे छोटा सा एरिया ले रहे हैं तो ई और डीएस के बीच का एंगल क्या रहेगा, जीरो डिग्री रहेगा। यहाँ पर भी लेंगे तब भी वही रहेगा, ठीक है। तो इसका मतलब यहाँ पर क्या हुआ कि कहीं पर भी आप ई और डीएस का एंगल ले रहे हैं तो वो जीरो डिग्री ही आ रहा है, और दूसरी चीज, यहाँ पर अगर इस सरफेस पर कहीं पर भी इलेक्ट्रिक फील्ड देखेंगे, मतलब इसके चारों तरफ जो सिलेंडर बनाया, तो उस पर आर डिस्टेंस पर कहीं भी इलेक्ट्रिक फील्ड देखेंगे सब कहीं सेम आएगी। तो आप याद करो, आपको हमने एक जगह लिखाया था कि अगर ई और थीटा दोनों सेम हो तो हम डायरेक्ट लिख सकते हैं जो फ्लक्स है वो ई एस कॉस थीटा लिख सकते हैं ना। तो ये हम कहीं भी यूज कर सकते हैं, मतलब जो स्फीयर वाले केसेस में हमने इंटीग्रेट करके दिखाया था वहां पर भी डायरेक्टली आप यूज कर सकते थे, लेकिन वहां पर चूंकि डेरिवेशन स्टार्टिंग था तो डेरिवेशन दिखा रहे थे इसलिए किया गया था। जैसे ये वाला केस था तो इस पर हमने जब यहां पर लिया था ऐसे बाहर तो हमने इंटीग्रेट करके दिखाया था ना, लेकिन अगर आप देखो तो यहां पर भी तो ई और एस सब कहीं क्या रहेगा, सेम रहेगा। तो अगर हमने यहां पर लिया था क्या, E D S cos zero, cos zero, और फिर कॉस जीरो की वैल्यू वन और ई तो कांस्टेंट ही था, तो ds का इंटीग्रेशन क्या था, फोर पाई आर स्क्वायर. ठीक है, अब आप डायरेक्ट देखो कि अगर आप ई और थीटा सेम ही पा रहे हैं तो जो यहां पर फ्लक्स हो जाएगा वो फ्लक्स क्या हो जाएगा, E into S into cos theta. तो आप देखो ई रखो, स्फीयर का एरिया क्या हो गया, फोर पाई आर स्क्वायर, और थीटा क्या हो गया, जीरो। तो वही चीज तो आ रही है, मतलब चाहे इंटीग्रेट करके लिखो चाहे डायरेक्ट लिख दो। तो अगर ई और थीटा सेम हो जा रहे हैं तो आप डायरेक्ट लिख सकते हैं ई एस कॉस थीटा। तो ये अभी हम लोग क्वेश्चंस करेंगे, एक क्वेश्चन ए I triple E में पूछा गया था, एक क्वेश्चन आपके यहाँ बिल्कुल वैसे पूछा गया था, तो उसमें स्फीयर की कंडीशन आएगी, बट हम लोग इंटीग्रेट अब नहीं करेंगे, करके हम लोग चेक कर चुके हैं और डायरेक्ट भी आपको यहाँ पर बता दिया गया, तो हम डायरेक्ट ही उसका यूज कर लेंगे। ठीक है, तो यहाँ पर हम लोग लिखेंगे by Gauss law, by Gauss law phi is equal to Q divided by epsilon naught. ठीक है, तो फाई जो फ्लक्स है वो डायरेक्ट हम लोग लिख सकते हैं E S cos theta, E S cos zero, और ये आ जाएगा यहाँ पर क्यू की जगह पर क्या लिख देंगे, लैम्डा। जैसे ये जो सिलेंडर है ये हमने एल लेंथ का माना है, एल लेंथ का। ठीक है, तो आप ऐसे सोचो कि जो चार्ज है यूनिट लेंथ, जैसे यहां पर हमने लिखा लेंथ और यहां पर हमने लिख दिया चार्ज, तो यूनिट लेंथ पर जो चार्ज है वो है लैम्डा, तो एल लेंथ पर लैम्डा इंटू एल, और यही क्या हो जाएगा, charge enclosed by the Gaussian surface, मतलब क्यू। तो जहां क्यू है वहां पर हम लिखेंगे lambda into L divided by epsilon. यहां पर देखो ई एस जो सिलेंडर है उसका एरिया क्या होता है, टू पाई आर एल, ठीक है, टू पाई आर एल होता है, और cos zero one lambda L divided by epsilon. तो यहाँ से एल कैंसिल हुआ क्योंकि एल तो हमने मान रखा था ना, क्योंकि इनफाइनाइट लेंथ का था ये जो है वायर, तो इनफाइनाइट लेंथ अगर ले लेंगे तब तो हमें समझ में नहीं आएगा क्या सॉल्व करें, ठीक है, क्योंकि वो सब कुछ इनफाइनाइट हो जाएगा, इसीलिए एल लेंथ का यहाँ पर माना गया। तो एल लेंथ का जो सिलेंडर है उसे लेकर माना गया था और इलेक्ट्रिक फील्ड मिल गई और एल जो हमने माना था वो कैंसिल भी हो गया। तो यहाँ से रिजल्ट क्या आ गया, E is equal to lambda divided by two pi epsilon naught R, lambda upon two F two pi epsilon naught R. NCERT में ये जो फार्मूला दिया गया है इसको वेक्टर फॉर्म में दिया गया है, ठीक है, मतलब ऐसे भी दिया गया, वेक्टर फॉर्म में लिख दिया गया। तो वेक्टर फॉर्म में लिखने के लिए कुछ हमें करना नहीं है, क्योंकि ये सारी चीजें जो अगर आप देखें यहाँ पर तो lambda two pi epsilon R, तो हम आर को ही ले सकते हैं, लेकिन आर तो है नीचे, तो हम यहाँ तो वेक्टर लगा नहीं सकते। अगर ये ऊपर होता तो लगा देते वेक्टर, लेकिन आर नीचे है तो वेक्टर लगा नहीं सकते, तो इसलिए उसमें एक यूनिट वेक्टर अलग से मान लिया गया। तो उसमें जो वेक्टर फॉर्म लिखा गया है वो ऐसे लिखा गया एनसीईआरटी में, in vector form E is equal to lambda upon two pi epsilon naught R, और यहां पर एक यूनिट वेक्टर लिख दिया गया है n cap, unit vector perpendicular to wire, wire के परपेंडिकुलर यूनिट वेक्टर। फार्मूला याद रखना क्योंकि क्वेश्चन जो पूछा गया था वो फॉर्मूले पर ही था, ठीक है, उसमें हम लोग अभी करेंगे भी क्वेश्चन, तो ये फॉर्मूला आपको यूज करना पड़ेगा उसमें। नेक्स्ट है इलेक्ट्रोस्टैटिक प्रेशर।
देखो ये इलेक्ट्रोस्टैटिक प्रेशर का आ, क्या है कॉन्सेप्ट। जैसे प्रेशर तो हमें पता ही है, नॉर्मल फोर्स अपान एरिया, ठीक है। इलेक्ट्रोस्टैटिक का मतलब कि वो चार्ज के कारण जनरेट हो रहा होगा, इसीलिए उसको इलेक्ट्रोस्टैटिक प्रेशर मतलब इलेक्ट्रिक चार्ज जो हम देते हैं उसके कारण। तो जैसे होता क्या है कि ऐसे मान लिया कोई भी स्फीयर आपने लिया, अब इसके ऊपर आपने चार्ज यहाँ पर डिस्ट्रीब्यूट कर दिया, अब ये चार्ज डिस्ट्रीब्यूट किया आपने, तो अगर आप इसमें एक छोटा सा एरिया एलिमेंट ले लो, ठीक है, जैसे मान लिया यहाँ पर एक हमने एरिया ले लिया डीए, तो अगर हमने कोई भी छोटा सा एरिया एलिमेंट लिया तो इसके ऊपर चार्ज तो है ही है प्लस। अब इस एरिया की अगर हम बात करें तो जो इधर का पार्ट है ये, ठीक है, ये यहाँ पर एक इलेक्ट्रिक फील्ड प्रोड्यूस कर देगा, और अगर इलेक्ट्रिक फील्ड इसके ऊपर प्रोड्यूस किया इसने, जो बचा हुआ पार्ट है, तो इसके ऊपर कुछ चार्ज भी होगा, तो चार्ज और इलेक्ट्रिक फील्ड मिलकर क्या हो जाएंगे, F is equal to Q into E क्या हो जाएगा, फोर्स, ठीक है। और फोर्स पर यूनिट एरिया अगर हम बात करें तो वो क्या हो जाएगा, प्रेशर हो जाएगा, ठीक है। जैसे ए एरिया मान लो, छोटा सा एरिया है लेकिन हमने ए मान लिया, ऐसे समझाने के यहाँ ए लिख दिया हमने, ठीक है। तो ए एरिया हमने माना, तो कॉन्सेप्ट क्या है कि जो भी यहाँ पर एक छोटा सा पार्ट है उस पर बाकी बचा हुआ जो चार्ज है वो एक इलेक्ट्रिक फील्ड जनरेट करेगा, उसके कारण इस छोटे से एरिया पर क्या लगेगा, एक फोर्स लगेगा, और फोर्स पर यूनिट एरिया को हम क्या कहेंगे, प्रेशर कह देंगे, ठीक है। तो यही इलेक्ट्रोस्टैटिक प्रेशर है यहाँ पर। तो बस हमें यहाँ देखना है कि इसी कॉन्सेप्ट के थ्रू, और आप बिल्कुल सिंपल वे में ऐसे भी समझ सकते हैं कि कोई भी आप छोटा सा पार्ट लेंगे, उसके सामने का जो छोटा सा पार्ट है उसको रिपेल करेगा, ठीक है, एक दूसरे को रिपेल करेंगे ना ये सारे चार्जेस, तो जब रिपेल करेंगे तो जो रिपल्सन फोर्स होगा, that force per unit area क्या हो जाएगा, प्रेशर हो जाएगा। तो किसी भी तरह समझ सकते हैं, लेकिन जब निकालने का मेथड है, मतलब इसका जो फार्मूला हम लोग निकालेंगे वो फार्मूला इसी कॉन्सेप्ट के थ्रू निकालेंगे जो भी हमने इधर साइड में बताया। प्रेशर तो ऐसे भी समझ में आ गया कि हर चार्ज एलिमेंट एक दूसरे को रिपेल करेंगे और वही force per unit area pressure हो जाएगा। लेकिन मेथड क्या रहेगा कि हम छोटा सा एक एरिया एलिमेंट मानेंगे, बाकी बचे हुए पार्ट के कारण इलेक्ट्रिक फील्ड देखेंगे और देखेंगे वो बचा हुआ पार्ट इसके ऊपर कितना फोर्स जनरेट कर रहा है, and that force per unit area is pressure, ठीक है। तो डायग्राम तो यहाँ बना ही दिया गया है, जैसे ये इस तरह से बनाया गया यहाँ पर। तो स्फीयर लेकर ही हम लोग इसे सॉल्व कर लेते हैं, थोड़ा आसान रहता है, बाकी अप्लाई ये कहीं पर भी हो जाएगा जो फॉर्मूला निकलेगा। तो जैसे यहाँ पर हमने एक छोटा सा एरिया एलिमेंट लिया और एरिया क्या है, ए के बराबर, और इस लोकेशन पर जो भी इलेक्ट्रिक फील्ड होगी वो ई नॉट. लेकिन ये जब हम, जैसे हम किसी भी पार्ट पर या किसी भी चार्ज पर अगर हम फोर्स देखते हैं कभी, तो वो फोर्स उसके ऊपर दूसरे चार्ज के कारण होगा।
अपने चार्ज के कारण उसके ऊपर फोर्स नहीं लगेगा। इसका मतलब क्या हुआ कि अगर हम यहाँ पर फोर्स की बात करेंगे तो हमें यहाँ पर इलेक्ट्रिक फील्ड देखना होगा ई नॉट. तो ये जो ई नॉट इलेक्ट्रिक फील्ड होगी तो चार्ज तो इस पर भी होगा ना, चार्ज तो पूरे सरफेस पर है, तो जो ये एरिया एलिमेंट आपने माना है ए, इस पर भी चार्ज होगा, लेकिन क्या ये अपने चार्ज के कारण अपने ऊपर फोर्स लगाएगा? नहीं लगाएगा। इसका मतलब हम इसे अलग इमेजिन करें, जैसे कर दिए, ठीक है, तो मतलब उतना जो सरफेस हमने ए एरिया वाला माना है उस ए एरिया को हमने इग्नोर कर दिया, अलग कर दिया, तो अब जो बाकी बचा हुआ है उसके कारण इलेक्ट्रिक फील्ड होगी। तो अब जब हमने कुछ पार्ट इसमें से हटा दिया तो इसका बिहेवियर सिंगल सरफेस जैसा होगा या डबल सरफेस जैसा? सिंगल। अभी हम लोगों ने समझ लिया था पहले ही कि उसका बिहेवियर सिंगल सरफेस जैसे होगा। इसका मतलब ये ई नॉट है, इसकी वैल्यू होगी सिग्मा अपान टू एप्सिलॉन नॉट। अगर डबल सरफेस होता तो सिग्मा अपान एप्सिलॉन नॉट, तो सिग्मा अपान टू एप्सिलॉन नॉट। तो इसमें लिख दिया गया है sentence, electric field at the element of area A due to remaining portion will be, उसी के नीचे लिख लेंगे E naught is equal to sigma divided by two epsilon naught, sigma upon two epsilon naught. फिर इसी पर फोर्स देखेंगे तो force on area element, force on जो एरिया ए एलिमेंट लिया गया, एरिया एलिमेंट क्या हो जाएगा force F is equal to Q into E naught, ठीक है, F is equal to Q into E naught. अब इनकी वैल्यूज रखते हैं तो चार्ज देखते हैं, तो जैसे जो चार्ज पर यूनिट एरिया है यहाँ क्या है सिग्मा, तो अगर sigma charge per unit area है तो Q is equal to charge is sigma is equal to Q upon A होता है, तो Q is equal to sigma into A हो जाएगा। तो Q की जगह पर हम क्या रखेंगे सिग्मा इंटू A, ये तो अब समझ में आ ही जाता होगा ना, ठीक है, charge equal to sigma into A हो जाएगा। और ई नॉट की वैल्यू हमने ऊपर लिखी sigma divided by two epsilon, ठीक है, तो यहां से रिजल्ट क्या आ गया, F जो फोर्स है वो आएगा sigma square A divided by two epsilon naught, and therefore electrostatic pressure P is equal to F divided by A हो जाएगा, और F upon A का मतलब sigma square upon two epsilon, unit वही रहेगी newton per metre, sigma square upon two epsilon.
अब जैसे मान लिया यहाँ पर ये तो हमने ऐसे सिग्मा के टर्म में निकाल लिया, लेकिन अगर यही इलेक्ट्रोस्टैटिक प्रेशर, जैसे ये हमने तो सॉल्व करने के लिए इमेजिन किया है, ये अलग कर दिया हमने, लेकिन ये अलग है थोड़ा ही, है तो साथ में ही, हमने उसे इमेजिन किया बस जस्ट कैलकुलेशन के लिए। तो अगर हम इस पूरे सरफेस को यहाँ पर लें और पूरे सरफेस को लेकर यहाँ पर हम आपसे पूछें कि नियर पॉइंट पर इलेक्ट्रिक फील्ड क्या होगी, तो नियर पॉइंट पर जो इलेक्ट्रिक फील्ड होगी वो यहाँ पर कहीं पर भी देखेंगे E is equal to क्या होगा, सिग्मा अपान एप्सिलॉन। तो अगर आपसे इस E के टर्म में प्रेशर पूछा जाए कि अगर इस कंडक्टर के नियर पॉइंट पर इलेक्ट्रिक फील्ड इतनी है तो इसके टर्म में इलेक्ट्रोस्टैटिक प्रेशर की वैल्यू क्या होगी, तो हम क्या कर सकते हैं, यहां से सिग्मा की वैल्यू लेंगे और इसमें रख देंगे तो हमें E के टर्म में वही आंसर मिल जाएगा। लिखेंगे नीचे, if electric field near the, if electric field near the, near the conducting surface, near the conducting surface is, is E is equal to sigma upon epsilon naught, implies that sigma upon sigma is equal to epsilon naught E. Then उसी के आगे लिखेंगे E is equal to sigma upon epsilon naught implies that sigma is equal to, ये सिग्मा जो है epsilon naught E हो जाएगा। Then यहां पर वैल्यू रखेंगे, then P is equal to P is equal to आ जाएगा half epsilon naught E square. ये फॉर्मूला बहुत जगह पर यूज होगा, ठीक है। जैसे यहाँ पर तो इसको नाम दिया गया है इलेक्ट्रोस्टैटिक प्रेशर, लेकिन जब हम चार्ज डेंसिटी का फॉर्मूला निकालते हैं तो चार्ज डेंसिटी का भी यही सेम फार्मूला आता है, ठीक है, half epsilon naught E square. तो आगे हम लोग कैपेसिटर में पढ़ेंगे चार्ज डेंसिटी, सेम यही फॉर्मूला आएगा।
और ये फॉर्मूला इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव्स जब पढ़ते हैं तो उसका एक बेस फार्मूला होता है, ठीक है, मतलब एक ये इलेक्ट्रिक का और एक मैग्नेटिक का। तो ये बहुत जगह पर, मतलब पूरे इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव्स में इसी फार्मूले का बहुत बड़ा रोल होता है, ठीक है, जो यहाँ पर चार्ज डेंसिटी का है। तो इसे हम लोग याद रखेंगे half epsilon naught E square. यहाँ पर लिख दिया गया force acting per unit area of charge conductor is called electrostatic pressure and its direction is normal to the surface and away from the surface irrespective of nature of charge. मतलब जो भी प्रेशर है वो क्या है, force per unit area. Force क्या होता है, नॉर्मल टू द सरफेस। लेकिन इररेस्पेक्टिव ऑफ चार्ज क्यों लिखा गया? इररेस्पेक्टिव ऑफ चार्ज इसलिए लिखा गया क्योंकि अगर प्लस चार्ज होगा वो भी रिपेल करेगा, तो माइनस चार्ज होगा तो वो भी तो रिपेल ही करेगा, अट्रैक्ट तो करेगा नहीं। तो चाहे प्लस हो चाहे माइनस हो, हमेशा रिपल्सन ही रहेगा। तो कुल मिला के जो इलेक्ट्रोस्टैटिक प्रेशर होगा वो आउटवर्ड यहां पर रहेगा। अगर हम इसी में एक क्वेश्चन पूछा जाता है कि जैसे अगर हम कोई सोप बबल है तो सोप बबल को अगर हम चार्ज कर दें, पॉजिटिवली चार्ज कर दें, तो बबल है तो जो वो फ्लेक्सिबल होगा, और अगर फ्लेक्सिबल है तो जब यहाँ पर पॉजिटिवली चार्ज करेंगे तो क्या होगा, यहाँ इलेक्ट्रोस्टैटिक प्रेशर जनरेट होगा और उसके कारण ये एक्सपेंड कर जाएगा यहाँ पर। तो वो भी लिख दिया गया example, for example when a soap bubble is charged either positive और नेगेटिव, प्लस दो चाहे माइनस दो, उससे कोई मतलब नहीं, दोनों ही केसेस में it expands due to outward pull, इसका एक्सपेंशन ही हो जाएगा, ठीक है। चलिए क्वेश्चंस पर आ जाते हैं हम लोग। इसमें जैसे क्वेश्चंस जो हम लोग करने जा रहे हैं वो नॉर्मली फ्लक्स के क्वेश्चंस आपको बताए जा रहे हैं, ठीक है, क्योंकि दो तरह के क्वेश्चंस आते हैं, जैसे फार्मूले पूछे जा सकते हैं या ग्राफ आपसे पूछा जा सकता है, तो वो तो सब हम लोग थ्योरी में देख ही चुके हैं, तो वो तो हम थ्योरी से ही याद रखेंगे कि ग्राफ या फार्मूले वगैरह वहां पर, और बाकी जो है फ्लक्स से रिलेटेड क्वेश्चंस कैसे रहेंगे वही हम लोगों को यहाँ पर समझना है, ठीक है। ये दिखाया गया यहाँ पर डायग्राम आपको, the spatial distribution of electric field due to two charge charges A and B shown in figure, which one of the following statement is correct.
फर्स्ट हो जाएगा। यहाँ पर हम लोगों को पता है कि जहाँ से लाइंस निकलती हैं वो पॉजिटिव हो जाएगा, तो ये जो ए है वो क्या हो जाएगा, पॉजिटिव, और साथ में यहाँ पर जो बी है उस पर लाइंस टर्मिनेट हो रही तो वो क्या हो जाएगा, नेगेटिव, ठीक है। आल्सो उसने कह दिया मैग्नीट्यूड ए का ग्रेटर होगा, तो हम लोगों ने देखा था जहाँ से ज्यादा लाइंस दिखाते हैं उसका मैग्नीट्यूड ज्यादा होता है, मतलब ए का जो मैग्नीट्यूड होगा चार्ज का वो बी से ज्यादा हो जाएगा, ठीक है। दैट मींस फर्स्ट ऑप्शन यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। Situation is shown in figure, find the flux linked with the surfaces A, B and C. अलग अलग आपको बताना है। एक इमेजिनरी सिलेंडर इसके अंदर यहाँ पर ऐसे दिखा दिया गया सिलेंडर टाइप से, और ये इलेक्ट्रिक फील्ड यहाँ पर है, आर रेडियस हो गई, तो ए बी सी तीनों सरफेस से लिंक आपको फ्लक्स दिखाना। अभी जैसे हम लोगों ने वो चार्ज सीट वाले केस में किया था वैसे ही आपको ये करना। तो जैसे यहाँ पर देखें ए के लिए, तो ए पॉइंट पर इलेक्ट्रिक फील्ड तो अंदर की तरफ होगी, यूनिफॉर्म इलेक्ट्रिक फील्ड दिखाई गई है, तो इलेक्ट्रिक फील्ड सब कहीं सेम, और इसका जो एरिया होगा वो पूरा प्लेन सरफेस है, तो एरिया वेक्टर हम नॉर्मल टू द सरफेस ऐसे मान सकते हैं, एस मान लिया यहाँ पर, ठीक है। और ऐसे यहाँ पर देखो आप, तो इलेक्ट्रिक फील्ड क्या, ठीक है, वो दोनों यहाँ पर सेम डायरेक्शन में इस तरीके से हो जाएँगे, तो यहाँ अपोजिट, यहाँ एंगल हो जाएगा 180, यहाँ थीटा की वैल्यू जीरो। और एक सरफेस और बचा, कौन सा, सिलिंड्रिकल बी वाला। तो अगर हम इसकी बात करें तो इस पर इलेक्ट, इसके लिए पूरा एक नहीं मान सकते हम लोग, तो यहाँ पर क्या करते हैं, छोटा सा एलिमेंट लेते हैं और वहीं से क्लियर हो जाता है कि ये है डीएस और यहाँ पर इलेक्ट्रिक फील्ड। अगर आप ये ना भी करें तो भी आपको पता है, हमने आपको क्या बताया था कि अगर इलेक्ट्रिक लाइंस सरफेस के पैरेलल हैं तो फ्लक्स क्या हो जाएगा, जीरो हो जाएगा। तो वैसे भी आप यहाँ कह सकते हैं कि इससे लिंक फ्लक्स जीरो होगा। अगर छोटे से एरिया एलिमेंट से लिंक फ्लक्स जीरो है तो पूरे से जीरो हो जाएगा, और लाइंस वैसे भी सरफेस के पैरेलल रहेंगी तो अगेन फ्लक्स वहाँ से भी आप लिख सकते हैं जीरो होगा, ठीक है। For a phi A is equal to क्या हो जाएगा, E S cos 180, cos 180 की वैल्यू माइनस वन, तो ये माइनस ई और एस का मतलब हो जाएगा पाई आर स्क्वायर, ठीक है, minus E pi R square, क्योंकि क्रॉस सेक्शन एरिया रखेंगे ना तो क्रॉस सेक्शन कैसा, सर्कुलर, तो सर्कल का एरिया पाई आर स्क्वायर. ऐसे अगर हम फॉर बी देखें तो बी के लिए क्या हो जाएगा, phi B is equal to zero, सीधे लिख देते हैं जीरो, बिकॉज E parallel to surface, electric line surface के parallel. For C, E phi C is equal to क्या हो जाएगा, ई एस कॉस जीरो, और कॉस जीरो की वैल्यू वन, तो ये हो जाएगा ई इंटू एस और एस की वैल्यू पाई आर स्क्वायर। नेट अगर पूछता तो सॉल्व करने की जरूरत ही नहीं थी, क्या हो जाता, जीरो हो जाता। वैसे भी आप देखो अलग अलग काउंट किया आपने, अगर नेट देखें तो इसके अंदर कोई चार्ज तो है नहीं, तो जब चार्ज नहीं है तो जीरो हो जाता है नेट ELECTRIC FLUX। और वैसे भी आप देखो तीनों को ऐड कर दो जीरो ही आएगा, ठीक है। अगर आपसे फाई नेट बाई चांस पूछा जाता तो सॉल्व करने की जरूरत नहीं थी, वही phi A plus phi B plus phi C भी अगर आप करेंगे तो जीरो ही आएगा, ठीक है। Find the ELECTRIC FLUX through the surface of the hemisphere. जैसे यहाँ पर एक जो स्फीयर रखा गया वो हाफ स्फीयर है, यहाँ पर हमें जब भी फ्लक्स निकालना होगा तो सिमेट्री बनानी पड़ती है। तो जैसे यहाँ पर देखो तो आपको सिर्फ नीचे वाला पार्ट दिखाया गया है, ऊपर वाला पार्ट हमने अलग से जोड़ दिया कि अगर हम यहाँ पर देखें तो ये पूरा पार्ट कंप्लीट करने पर ये क्या हो गया, एक फुल स्फीयर हो गया। तो अगर फुल स्फीयर के सेंटर पर आपने चार्ज रखा है तो पूरे स्फीयर से जाने वाला फ्लक्स कितना, क्यू बाई एप्सिलॉन नॉट, ठीक है। तो अगर हम आधे की बात करें तो आधा हो जाएगा, Q upon two epsilon naught हो जाएगा।
कंप्लीट स्फीयर जो है flux through full sphere that is equal to Q upon epsilon naught. तो आधे स्फीयर से जाने वाला फ्लक्स क्या हो जाएगा, क्योंकि आधी लाइन तो ऊपर से पास हो जाएँगी और आधी लाइन नीचे से पास होंगी, तो नीचे फ्लक्स आधा ही बचेगा, तो वही हो जाएगा Q upon epsilon naught divided by two, that is Q upon two epsilon naught. अभी अगला क्वेश्चन नहीं करेंगे, उसके पहले यहाँ पर कुछ और भी बातें हैं जो देख लेते हैं। डायग्राम ये बना लेना, ठीक है, तभी ध्यान रहेगा कि कैसे बताया गया था, पूरा कंप्लीट करके ऐसे बनाना जैसे बनाया गया। जैसे ये तीन हेमिस्फीयर यहाँ पर रखे गए, ठीक है। अब तीनों हेमिस्फीयर्स में अगर हम यहाँ पर पोजीशन जो है चार्ज की बदल दें, जैसे सपोज कर लिया इस वाले केस में जो चार्ज है एकदम सेंटर पर रखा गया है क्यू, ठीक है, लेकिन यहाँ पर अगर हम चार्ज देखें तो सेंटर यहाँ पर है, लेकिन जो भी चार्ज है वो हमने अंदर रख दिए यहाँ पर, ठीक है, ये हो गया क्यू, और मतलब इधर ऊपर बढ़ा कर रख दिया। और अगर हम यहाँ पर देखें तो सेंटर यहाँ पर है और चार्ज को हमने नीचे यहाँ पर रखा है इस लोकेशन पर, that is Q, ठीक है। तो अब अगर हम बात करें यहाँ पर फ्लक्स की, तो जब हम यहाँ पर रखते हैं तो जो भी नंबर ऑफ लाइंस यहाँ पर दिखाएँगे वो नंबर ऑफ लाइंस आधी लाइंस इससे पास हो जाएँगी, ठीक है। जैसे ऐसे हम दिखा दें यहाँ पर कि जो हाफ लाइंस है वो यहाँ से ऐसे पास हो जाएँगे, इस तरह से ऐसे दिखा दिया। तो यहाँ पर जो फ्लक्स यहाँ से पास होगा, क्रॉस होगा, वो क्या हो जाएगा, Q divided by two epsilon naught, ठीक है। ये तो अभी हम लोगों ने कर ही लिया। अब यहाँ पर देखें इस केस में क्या होगा, अगर हमने अंदर यहाँ पर रख दिया तो जैसे जितनी लाइंस यहाँ दिखाई थी वैसे यहाँ दिखा रहे हैं, ठीक है, कि ये जैसे यहाँ दिखाया था तो यहाँ पर भी ऐसे दिखा दे रहे हैं, और साथ में ये सारी लाइंस जितनी यहाँ पर दिखाई गई थी वो तो इसके अंदर से पास ही होंगी।
ठीक है, यहां पर ये लाइंस तो इसमें जाएंगी, लेकिन इस चार्ज से नीचे भी तो लाइंस जनरेट होंगी, तो जो नीचे वाली लाइंस यहां पर हैं वो भी तो इसके अंदर से पास होना स्टार्ट कर देंगी। कुछ लाइंस तो पास ही होंगी, बाकी लाइंस हो सकता नीचे निकल जाए यहां पर, ठीक है, तो कुछ लाइंस तो यहां पर पास होंगी। तो अगर आप देखें तो आधे से ज्यादा लाइंस पास हो रही सरफेस से, है कि नहीं, आधे से ज्यादा लाइंस पास हो रही, इसका मतलब जो भी फ्लक्स होगा वो कितना होगा ये आप नहीं बता पाएंगे एग्जैक्टली, लेकिन एक बात तय है कि वो ग्रेटर होगा Q upon two epsilon naught से। ये तो बता सकते हैं कि Q will be greater than two, Q upon two epsilon naught, phi will be greater than Q upon two epsilon naught. ऐसे अगर इसमें देखें तो यहां पर अगर हमने फिर से वैसे दिखाया तो ये लाइंस और ये लाइंस यहां पर चली गई बाहर से, ठीक है, और बाकी जो बची हुई लाइंस है वही सिर्फ यहां से पास हो रही, ठीक है। तो अब की बार जो आधी लाइंस है आधे से कम लाइंस पास हो रही हैं। अगर आप इसी सरफेस से देखो तो आधे से कम लाइंस पास हो रही हैं, और अगर आधे से कम लाइंस हैं तो हम टोटल कितना है वो एग्जैक्ट नहीं बता सकते, बट हम ये तो कह सकते हैं phi will be less than Q upon two epsilon. तो ऐसे भी तो बनाया जा सकता है कि हम सेंटर पर यहां ना रखें, सेंटर से अंदर रख दें या सेंटर से बाहर रख दें, तब फ्लक्स क्या हो जाएगा, तो इस कंडीशन में तो इतना रहेगा, इस कंडीशन में ग्रेटर और इस कंडीशन में लेस हो जाएगा। नोट कर लेंगे। जीरो, फोर्थ ऑप्शन सही है एकदम। यहाँ पे दिया गया है square surface of side L metre in plane of the paper is placed in a uniform electric field E volt per meter acting along the same plane at an angle theta with the horizontal side of the square as shown in figure. The electric flux linked to the surface in units of volt meter in. तो यहाँ पे हम लोग को ये जो थीटा वगैरह दिया गया इससे कोई मतलब ही नहीं, क्योंकि जो भी इलेक्ट्रिक लाइंस हैं वो सरफेस के पैरेलल हैं ऐसे। अब वो चाहे जैसे बना दीजिए, चाहे वो ऐसे बना दे, ठीक है, ये सब ऐसे दे दिया गया यहाँ पर एंगल थीटा है, या फिर इसे हम ऐसे बना दें, ठीक है, इससे क्या फर्क पड़ना। अगर लाइन सरफेस के पैरेलल है तो जो भी फ्लक्स होगा वो क्या होगा, जीरो ही होगा, क्योंकि एरिया वेक्टर तो ऐसे रहेगा ना, इस एंगल से तो कोई मतलब ही नहीं। एरिया वेक्टर और इलेक्ट्रिक फील्ड के बीच की बात करते हैं ना, तो इलेक्ट्रिक फील्ड ऐसे और एरिया वेक्टर ऐसे, तो एंगल तो 90 ही बनेगा ना, और 90 बनेगा तो फ्लक्स क्या हो जाएगा, जीरो। तो यहां पर कुछ सॉल्व ही नहीं करना था, आप बस एक लाइन लिख सकते हैं। यहां पर फोर्थ में आपको क्या लिखना है, आंसर फोर्थ ऑप्शन यहां पर है।
और आंसर लिखना है phi is equal to zero because E parallel to surface. ऐसे आप क्या है, एक बार और क्वेश्चन पूछा गया था, ये क्वेश्चन भी आप क्या पूछा गया था, एक बार पूछा गया था इस तरह से, उसने ऐसे ही स्क्वायर प्लेट बनाई और उसने कह दिया सिर्फ ये, ये वाली लेंथ उसने L दे दी और ये L बाई टू, और बाकी जो L बाई टू है यहाँ पर L बाई टू ये वाली, तो इसमें उसने इलेक्ट्रिक फील्ड दे दी ऐसे, ठीक है, और इलेक्ट्रिक फील्ड ही इसमें पूछा था ELECTRIC FLUX क्या होगा लिंक, अगेन जीरो। इसमें तो इलेक्ट्रिक फील्ड नहीं है इसलिए जीरो हो गया, और इसमें इलेक्ट्रिक फील्ड है लेकिन सरफेस के अगेन जीरो हो जाएगा, तो इसका भी आंसर जीरो ही था, ठीक है। नेक्स्ट देखते हैं question number five, find electric flux linked with the surface shown in figure. एक आपको सरफेस दिखाया गया है, स्क्वायर सरफेस है और सेंटर से ए बाई टू डिस्टेंस पर रखा गया है एक चार्ज। तो इस तरह से यहाँ पर अगर देखें तो हमें फिर से पूरा सरफेस कंप्लीट करना पड़ेगा, क्योंकि जब हम GAUSS LAW अप्लाई करते हैं तो हम क्लोज सरफेस में अप्लाई करते हैं, तो ये चीजें हमें थिंक करनी यहाँ पर रहती हैं। तो हमें यहाँ पर एक क्यूब बनाना पड़ेगा इस तरह से, जैसे क्यूब है इसका जो साइड लेंथ है, जो एज है वो क्या है, ए के बराबर। तो जो आपको दिया गया पार्ट है वो हम अलग कलर से बना दे रहे हैं, जैसे इससे बना दिया, आपको इतना पार्ट ये दिया गया है, ये वाला पार्ट, ठीक है, और बाकी जो भी यहां पर पार्ट है वो सब अलग से बनाया गया और इसके सेंटर से ए बाई टू डिस्टेंस पर, तो इसका मतलब ये क्यूब का सेंटर हो जाएगा। अगर हम देखें तो एज जो है ये वाली वो ए के बराबर है ना, तो अगर हम इस सरफेस से, जैसे यहां पर इसे आप मान लो क्यूब है, तो इस सेंटर पर है और सेंटर से जैसे इसकी ये जो ऊंचाई है वो ए मान लो, तो सेंटर से अगर ए बाई टू डिस्टेंस पर हो तो एक तरह से इस क्यूब के सेंटर पर ही तो है आप, तो ये जो इमेजिनरी क्यूब है इसके सेंटर पर हो गए। तो अगर हम बिल्कुल सिमेट्रिकल पोजीशन में हैं तो इस पूरे क्यूब से जाने वाला जो फ्लक्स होगा वो क्या होगा, क्यू बाई एप्सिलॉन नॉट। अब यहां पर टोटल सरफेस कितने हैं, सिक्स, क्यूब में सिक्स होते हैं, तो सभी एक जैसी सिचुएशन में होंगे ना सेंटर से, भाई जब क्यूब है तो सब एक जैसी सिचुएशन से होंगे, तो हम ये भी तो कह सकते हैं कि सिक्स सरफेस से पास होने वाला जो फ्लक्स है वो है क्यू अपॉन एप्सिलॉन नॉट, तो एक सरफेस से डिवाइडेड बाई सिक्स कर देंगे बस, ठीक है। तो डायग्राम बना लेंगे पहले।
क्वेश्चन में आपको सिर्फ एक फेस दिया गया था, ठीक है, तो हमें उसी से लिंक फ्लक्स निकालना था। तो 6 से लिंक जो फ्लक्स है क्यू अपान एप्सिलॉन नॉट, इसलिए एक से लिंक जो फ्लक्स हो जाएगा Q upon epsilon naught divided by 6, that is Q divided by 6 epsilon naught. Next देखते हैं question number 6, a charge Q is placed at the corner of a cube of side A, the electric flux through the cube is. अब की बार चार्ज कहां रखा गया? कॉर्नर पर रखा गया, तो हमें किसी भी तरह से उसको सिमेट्रिकल पोजीशन में लाना है, ठीक है। तो सिमेट्री में जब तक नहीं आएगा तब तक आप क्वेश्चन सॉल्व नहीं कर पाएंगे, तो उसे हमें सिमेट्रिकल पोजीशन में लाना पड़ेगा, और सिमेट्रिकल पोजीशन में हम कैसे लाएंगे वही देखना है हमें यहाँ पर। तो जो भी चार्ज, जैसे यहाँ पर क्वेश्चन नंबर कौन सा है, 6, तो चार्ज यहाँ पर रखा गया है इस तरह से, जैसे किसी भी कॉर्नर पर रख दिया गया तो यहाँ पर इस कॉर्नर पर दिखा दिया गया, नहीं इधर वाले पे दिखाया गया, तो ये इस तरह से यहाँ पर रखा गया है चार्ज, ठीक है। अब आपको लाना है इसे सेंटर पर, तो जब सेंटर पर आएगा मतलब एक सिमेट्रिकल सिचुएशन में आएगा, तभी आप समझ पाएंगे कि इस एक क्यूब से जाने वाला फ्लक्स क्या हो जाएगा। अब सेंटर पर लाने के लिए ही आपको यहाँ पर अपना दिमाग यूज करना है। तो इसे अगर हम जैसा एक क्यूब है ऐसे ही अगर हमारे पास टोटल 7 क्यूब और हों तो टोटल 8 क्यूब हो जाएंगे। तो 8 क्यूब अगर हमारे पास टोटल हो जाए और उनमें हम 4 को नीचे रख दें और 4 को उस पर ऊपर, उसी के ऊपर रख दें, ठीक है, तो वो जो ये चार्ज है यहाँ कॉर्नर पर, ये बिल्कुल आ जाएगा सेंटर पर, ठीक है। कुछ इस तरह से यहाँ पर हम उसे बना सकते हैं।
हम यहाँ पर बना रहे हैं, अगर आपको बनाना है डायग्राम, वैसे हम लिखवा देंगे सेंटेंस में, बनाना है तो ध्यान से देख लो क्योंकि बन जाएगा फिर नहीं समझ पाओगे। नहीं सारे लोग नहीं, जिसका थोड़ा सा ठीक ठाक होगा ड्राइंग वो समझ जाएगा क्या करना है। नहीं यहाँ मॉडर्न आर्ट नहीं बननी, ठीक है। जैसे हम जो क्यूब बनाएंगे तो वो इस तरीके से बनाएंगे यहाँ पर, ठीक है। चाहे तो तुम बनाओगे तो है ही है, तो पहले इतना बना ही लो, ठीक है, तभी यहाँ पर आठ नजर आएंगे तुम्हें। बीच में लाइन मत ड्रॉ करना, बीच में देखो नहीं ड्रॉ की, बना लिया। ये चार लाइनें खींचने। अब देखो क्या करना है, यहां पर बिल्कुल बीच से एक लाइन ऐसे ड्रॉ करनी है और एक लाइन बीच से ऐसे ड्रॉ करनी है, ठीक है, और एक यहां पर <laughs> चलें आगे। <laughs> फिर एक यहां पर बीच में ड्रॉ कर दो ऐसे, एक ऐसे यहां पर और एक ऐसे, ठीक है। फिर एक क्यूब को कंप्लीट कर लो आप, कोई भी क्यूब है, इसे जैसे मान लिया ये वाला है तो इसे हम ऐसे कंप्लीट कर दे रहे हैं, ठीक है। और ये जो चार्ज है जो रखा गया था वो ये यहां पर हम ऐसे रख देंगे, ठीक है। समझ में आया? अब देखो वो देखो चार्ज अंदर रखे, आंखें टेस्ट करा लो अपनी, <laughs> नहीं दिख रहा है, जल्दी बनाओ, खत्म करना है टॉपिक ये पूरा। तो जैसे रूबिक्स क्यूब जो होता है, two by two Rubik's cube है ये, ठीक है, तो वही टू बाई टू वाला रूबिक्स क्यूब तो जानते होगे ना सभी लोग, तो Rubik's cube two by two, तो वही सेंटर पर यहाँ पर आप उसमें चार ऐसे होते हैं ना, चार ऊपर होते हैं चार नीचे होते हैं, तो आप यहाँ पर चार जो है वो एकदम कॉर्नर पर हो गया, इस अंदर मतलब सेंटर पर हो गया। तो अब अगर हम देखें तो ये जो सेंटर यहाँ पर है ये भी एक बड़ा सा क्यूब ही तो हो गया।
तो इस क्यूब का ये सेंटर है जहां पर चार्ज रखा गया, तो इस पूरे कंप्लीट क्यूब से जाने वाला जो फ्लक्स होगा वो हो जाएगा क्यू अपान एप्सिलॉन नॉट। अब आपको देखना है सिर्फ एक क्यूब से कितना जा रहा है, तो डिवाइडेड बाई कितना करोगे, एट कर देंगे, ठीक है, क्योंकि आठ है ना, तो टोटल एट क्यूब से जाने वाला फ्लक्स हो जाएगा क्यू अपान एप्सिलॉन नॉट, तो एक क्यूब से डिवाइडेड बाई एट कर देंगे यहां पर, ठीक है। तो लिख लेंगे इसे, बना लिया ना डायग्राम। यहां पर लिखेंगे net flux through eight cube is equal to Q divided by epsilon naught. Therefore, flux through one cube is equal to Q upon epsilon naught divided by eight, that is Q divided by eight epsilon naught. इसीलिए जो क्यूब के ये जो क्वेश्चंस होते हैं, तो इन ये मतलब जो फ्लक्स वाले जो क्वेश्चंस हैं आपके, चाहे जैसे भी हों, ऐसे ही क्यूब वाले खासकर, तो ये जो क्वेश्चंस हैं वो जैसे आपको कहीं से इधर उधर से करना है तो बुक से ही करना, ठीक है। इधर उधर ये नहीं कि दो लोग बैठ के आओ पे फ्लक्स फ्लक्स खेलते हैं, ठीक है, तो चार्ज यहाँ रखेंगे तो कितना होगा, यहाँ रखेंगे तो क्वेश्चन तो बना लोगे, आंसर नहीं निकलेगा, क्योंकि आंसर तभी निकलेगा जब सिमेट्री आप बना पाओगे। तो सिमेट्रिकल सिचुएशन वहां पर होनी चाहिए, तभी वहां पर उसका आंसर निकल पाएगा। जैसे सोचो यहां पर यही चार्ज हम उठाकर यहां रख देते, फिर आपसे कहते अब बताओ फ्लक्स क्या होगा, यहां सिमेट्री नहीं डेवलप कर पाते, तो इसमें हमें पता ही नहीं चल पाता कि कितना फ्लक्स यहां पर होगा, ठीक है। तो ये कंडीशन फिर सॉल्व नहीं हो पाएगी। तो जैसे कॉर्नर पर रखा तो हम लोगों ने यहां पर क्या किया, आठ आठ क्यूब यहां पर रख दिए, मतलब सात और क्यूब रख दिया, और ये पूरा पहुंच गया चार्ज एकदम सेंटर पर, और तब आपने आराम से निकाल लिया कि टोटल हो गया क्यू बाई एप्सिलॉन नॉट, तो एक क्यूब से जाने वाला Q upon eight epsilon naught. एक क्यूब में कितने फेस होते हैं, सिक्स फेसेस होते हैं यहां पर, ठीक है। तो इसमें यह भी तो क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि एक फेस से अगर निकालना है, जैसे एक क्यूब से हो गया Q upon eight epsilon naught, तो यहां पर Q divided by eight epsilon naught हो गया, ये एक फेस से मतलब एक क्यूब से जाने वाला फ्लक्स। तो अगर एक फेस से जाने वाला फ्लक्स पूछा जाएगा तो डिवाइडेड बाई क्या करेंगे, डिवाइडेड बाई डिवाइडेड बाई थ्री करना है, ठीक है, यहां पर, तब आप आंसर निकाल पाएंगे। यहां पर सिक्स यहां नहीं करना है, ठीक है, यहां पर क्या करना है, थ्री। यही आपको सोचना था यहां पर, क्योंकि अगर एक फेस से पूछा गया, ये क्वेश्चन भी आपके यहां पूछा जा चुका है, तो अगर एक फेस से पूछा गया तो यहां पर होते तो सिक्स फेस हैं, ठीक है, लेकिन अगर आप यहां पर देखो तो आपको सिर्फ तीन ही फेस तो नजर आएंगे, तीन तो अंदर हैं, ठीक है, बस तीन ही यहां पर बाहर हैं। तो जो भी ये टोटल फ्लक्स निकलेगा, ये टोटल फ्लक्स सिर्फ तीन फेस से ही निकलेगा बाहर, ठीक है, और इसीलिए डिवाइडेड बाई क्या करना पड़ेगा, थ्री। जैसे आप ये सोचो कि यहां से जो भी लाइंस होंगी, तो ऐसे भी आप थिंक कर सकते हो कि जो तीन फेस होंगे, जैसे कॉर्नर पर रखें, जैसे ये क्यूब तो नहीं है, ठीक है, लेकिन आप इसका कॉर्नर इमेजिन करो, तो अगर हम इस कॉर्नर पर रखेंगे तो यहां से जो लाइंस निकलेंगी वो इस सरफेस के, इस सरफेस के और इस सरफेस के तो पैरेलल हो जाएंगी ना। या फिर हम ये भी कह सकते हैं कि ये तीनों सरफेस जो है, जैसे जब हम ऐसे रखेंगे तो ये तीनों सरफेस तो अंदर चले जाएंगे, ठीक है, तो वो हमें नजर ही नहीं आएंगे, तो बाहर की तरफ सिर्फ उसके अपोजिट वाले तीन फेस रहेंगे जिनसे यहां पर फ्लक्स आपको बाहर आता हुआ दिखेगा। मतलब एक तरह से तीन फेस अंदर हो गए, तो एक फेस इसके नीचे, ये एक तो ये वाला हो गया और एक फेस ये होगा, एक क्यूब की हम बात कर रहे हैं, और एक फेस यहां पर नीचे वाला हो जाएगा, थर्ड फेस, ठीक है। तो ये टोटल कितने फेस हैं, तीन, और बाकी तीन फेस तो अंदर हैं और उनके जो इलेक्ट्रिक लाइंस होंगी वो पैरेलल भी हो जाएंगी, तो इसलिए उनसे लिंक कोई फ्लक्स नहीं आपको लिखना है। तो यही तीन से पूरा फ्लक्स बाहर आते हुए दिखेगा। भाई कोई भी रूबिक्स क्यूब तो सभी ने देखा होगा, तो उसमें अगर आप कोई भी एक क्यूब देखो, कोई जो एक छोटा पीस होता है उसको आप देखो तो बाहर से सिर्फ तीन ही फेस तो नजर आते हैं, पूरे सिक्स नहीं नजर आते हैं। तो इसका मतलब किसी एक क्यूब से आने वाला जो फ्लक्स होगा वो सिर्फ तीन के कारण ही, तीन से ही निकलेगा, और तीन से निकल रहा है तो अगर उसने एक से पूछा तो डिवाइडेड बाई क्या करेंगे, थ्री करेंगे। तो ये भी नोट में लिख लो आप, क्योंकि ये क्वेश्चन भी आपके यहाँ पूछा गया है, ठीक, नोट में लिख लेंगे। Flux through one face of cube, flux through one face of cube. Cube मतलब ये ये पूरा ये बड़ा क्यूब नहीं, इसमें कितने टोटल आठ क्यूब हैं, तो हम एक क्यूब की बात करें तो मार्किंग भी कर लेना वन टू थ्री, तो याद रहेगा आपको। Is equal to Q divided by eight epsilon naught divided by three, तो ये आ जाएगा Q divided by twenty four epsilon naught.
नेक्स्ट देखते हैं question number seven. A hollow cylinder has a charge Q coulomb within it. If phi is the electric flux in unit of voltmeter associated with the curved surface B, the flux linked with the plane surface A in the in unit of voltmeter will be. हम्म, क्या आएगा यहाँ पर? जैसे ये जो चार्ज है लिखा नहीं गया, बट देखने से ही पता चल जा रहा है कि वो एकदम सेंटर पे रखा गया और तीन यहाँ पर सरफेस हो गए ए, बी और सी। तो आपको यहाँ पर बताना है कि अगर उसने कह दिया if phi is the electric flux in unit of voltmeter associated with the curved face, curved surface B, मतलब इससे लिंक उसने फ्लक्स आपको दे रखा है फाई, तो आपसे पूछा गया है ए से लिंक। तो हमें एक चीज यहाँ पर क्लियर है कि ए और सी का फ्लक्स तो सेम ही रहेगा ना, क्योंकि वो एक जैसी सिचुएशन में, और बी से लिंक उसने फ्लक्स आपको दे रखा है कितना, फाई। तो अगर हम यहाँ पर टोटल की बात करें, क्वेश्चन नंबर कौन सा है, सेवन। अगर हम टोटल की बात करें तो फाई नेट हो जाएगा Q upon epsilon naught, that is phi A plus phi B plus phi C is equal to Q upon epsilon naught. ठीक है, फाई सी और फाई ए दोनों होंगे बराबर, तो सी की जगह पर भी हम ए ही रख देंगे क्योंकि दोनों बिल्कुल एक जैसी सिचुएशन में यहाँ पर है। ठीक है, तो ये हो जाएगा फाई ए, फाई बी की वैल्यू क्या है फाई, और ये भी हो जाएगा phi A is equal to Q upon epsilon naught. Two phi A is equal to Q upon epsilon naught minus phi, या फाई ए की value one by two Q upon epsilon naught minus phi. यहां पर एक नोट लिख लेंगे इसके बाद।
जैसे यहाँ पर आपको एक ये सरफेस दिया गया है एसी, ठीक है, जो एक कर्व्ड शेप में आपको दिया गया है, ठीक है, ये वाला जो सरफेस है। तो अगर हम इस सरफेस की बात करें यहाँ पर कर्व्ड सरफेस में, तो इससे अगर लिंक आपसे फ्लक्स पूछा जाए कि यहाँ पर इससे पास होने वाला फ्लक्स क्या है, जबकि ये एक यूनिफॉर्म इलेक्ट्रिक फील्ड में रखा गया, तो यहाँ पर एक प्रॉब्लम क्या है कि जैसे ये ऐसे दिखाया गया, तो जो एरिया हम लेंगे, जो छोटे छोटे एरिया लेंगे, ऐसे यहाँ लेंगे तो उसका एरिया वेक्टर इधर जाएगा, इलेक्ट्रिक फील्ड ऐसे हो जाएगी, जो यहाँ एरिया लेंगे तो वो ऐसे जाएगा और इलेक्ट्रिक फील्ड ऐसे, तो एंगल भी चेंज हो रहा है और एरिया वेक्टर खुद में भी एक वेरिएबल ही है, ठीक है, भाई डीएस लेते हैं ना तो वो भी एक वेरिएबल है। तो इस तरह से ऐसे अगर हम सॉल्व करने की कोशिश करेंगे तो ये कॉम्प्लिकेटेड दिखेगा और ये कैलकुलेट भी नहीं कर पाएंगे। लेकिन अगर हम यहीं पर एक बात देखें कि जो फ्लक्स, फ्लक्स का मतलब तो समझ ही जाते हैं, ठीक है, कि जो क्रॉस सेक्शन है उससे क्रॉस होने वाली टोटल इलेक्ट्रिक फील्ड लाइंस, तो एक तरह से अगर हम यहां पर एसी एबी की बात करें तो जैसे एबी से दो लाइंस दिख रही हैं, तो वही दो लाइंस एसी से भी तो पास हो रही हैं। तो इसका सीधा मतलब क्या हुआ कि जो फ्लक्स एबी से पास हो रहा है वही सेम फ्लक्स एसी से पास हो रहा है। जैसे हमने क्या किया, इसको आगे से कवर किया, जैसे ये जो सरफेस था ये ऐसे था, ये एबी सरफेस हो गया और हमने इसके सामने एक फ्लैट सरफेस लगा दिया ऐसे एसी, ठीक है। तो जो एबी से पास होगा वही एसी से फ्लक्स पास हो जाएगा। तो हम यहां पर क्या लिख सकते हैं, इससे निकालने वाला फ्लक्स निकालने में प्रॉब्लम आ रही, लेकिन एसी से निकालने वाला जो फ्लक्स है वो हमें यहां पर आराम से पता चल जाएगा। कैसे? क्योंकि एसी एक फ्लैट सरफेस है तो उसका एरिया हो जाएगा, ठीक है, और इलेक्ट्रिक फील्ड भी उसी डायरेक्शन में है, तो थीटा की वैल्यू क्या हो जाएगी, जीरो डिग्री। एस और ई दोनों सेम डायरेक्शन से, ई यहां पे भी दिखा सकते हैं, तो ई और एस दोनों सेम डायरेक्शन में हो जाएंगे। तो हम लिख सकते हैं फ्लक्स थ्रू एबी, एबी से पास होने वाला flux equal to flux through AC, AC से पास होने वाला फ्लक्स और एसी से पास होने वाला फ्लक्स क्या हो जाएगा, E S equal to E into S.
तो यहाँ पर रिजल्ट क्या है कि जिस भी सरफेस से पास होने वाला फ्लक्स आपको निकालना है, अगर आपके लिए वो चीज कॉम्प्लिकेटेड है तो आप उसके क्रॉस सेक्शन से जाने वाला या पास होने वाला फ्लक्स आप निकाल सकते हैं। तो आंसर दोनों सेम ही रहेंगे। जैसे उसने कहा था एबी से निकालने को, लेकिन हमारे लिए एबी कॉम्प्लिकेटेड पड़ रहा था, हमने क्या किया, एसी से निकाल लिया जो कि आसान था। तो निकालना ये था लेकिन हमने निकाला ये, लेकिन हमें पता है ये दोनों होंगे कैसे, बराबर, क्योंकि जितना इसमें से पास होगा वही एसी से भी पास होकर बाहर जाएगा। ठीक है, नोट कर लेंगे। अब देखते हैं हम लोग question number 8। A hemispherical body of radius r is placed in a uniform electric field E. What is the flux linked with the curved surface if field is parallel to base and perpendicular to base? तो यहाँ पर जो पहला केस है इसमें आप देखो, जैसे उसने इस कर्व्ड सरफेस से लिंक पूछा है फ्लक्स, अब इससे लिंक फ्लक्स निकालने में हमें प्रॉब्लम है तो हम कुछ और थिंक कर सकते हैं। हमने अगर इस पूरे सरफेस की बात की, मतलब पूरा ये कर्व्ड सरफेस जितना ये पूरा लिया गया ए और बी, इसमें दो सरफेस है ना, ए हो गया सर्कुलर और बी हो गया यहाँ पर हेमिस्फेरिकल सरफेस। लेकिन अगर हम टोटल सरफेस की बात करें तो इसके अंदर कोई चार्ज तो है नहीं, तो चार्ज नहीं है तो हम लोग यहाँ पर लिख सकते हैं कि जो phi A plus phi B होगा that is equal to Q upon epsilon naught, लेकिन चार्ज है जीरो तो इसकी वैल्यू क्या होगी, जीरो। That means यहां पर हो जाएगा जो फाई ए है this is equal to minus phi B, और बी से जाने वाला फ्लक्स हमें आराम से मिल जाएगा क्योंकि इसका एरिया वेक्टर होगा इधर, क्योंकि ये यहां पर सॉरी ए से जाने वाला फ्लक्स, बी से तो हमें निकालना है ना, कर्व सरफेस से निकालना है, तो ये क्या हो जाएगा फाई ए। तो ए से जाने वाला फ्लक्स हमें आराम से पता चल जाएगा, कैसे, क्योंकि ये सरफेस यहाँ पर जो है ये एकदम सर्कुलर सरफेस है, तो इसका एरिया वेक्टर सीधे सीधे हम मान लेंगे एक, ठीक है। इसमें अलग अलग डायरेक्शन हो जाती है लेकिन इसमें सीधे सीधे हम इमेजिन कर लेंगे एस, और इलेक्ट्रिक फील्ड के साथ एंगल कितना 90, तो इसका मतलब ए से जाने वाला जो फ्लक्स हो जाएगा वो हो जाएगा E into S into cos 90, जो कि वैसे ही पता है क्या होगा जीरो। इसका मतलब बी से जाने वाला फ्लक्स जीरो होगा। इसे आप ऐसे भी कह सकते थे, जैसे अगर हम यहां पर एक लाइन ड्रॉ कर देते ऐसे क्रॉस सेक्शन, ठीक है, ऐसे बीच में एक लाइन ड्रॉ कर देते प्लेन कोई, तो हम क्या कहते कि इधर का जितना सरफेस है उसमें जितना फ्लक्स एंटर कर रहा है उतना इधर बाहर निकल जा रहा है, मतलब जितना माइनस उतना प्लस, अगेन क्या होगा जीरो हो जाएगा।
नोट कर लेंगे। सेकेंड वाला जो दिया गया है उसमें यही जो लाइंस हैं फ्लक्स वाले, ये इलेक्ट्रिक फील्ड लाइंस, इनको बेस के परपेंडिकुलर दे दिया गया है, इस तरह से यहाँ पर ऐसे दिया गया। अगेन इसे भी करने का वही तरीका रहेगा सेम, कि हमने इसे मान लिया बी और इसे हमने मान लिया ए, ठीक है। तो फिर से वही phi A plus phi B is equal to, again वही Q upon epsilon naught zero, तो phi B is equal to phi A. हमसे उसने कहा हेमी स्फेरिकल सरफेस से पास होने वाला फ्लक्स बताओ क्या होगा। तो जो ए में जाने वाला फ्लक्स है वही बी से पास होगा जाकर। तो यहाँ पर अगर आप देखो तो इलेक्ट्रिक फील्ड ऐसे हो जाएगी और जो एरिया वेक्टर इसका एस है वो डाउनवर्ड बाहर की तरफ, तो एंगल कितना 180। तो यहाँ पर ए से जाने वाला फ्लक्स निकालना हमारे लिए बहुत ही आसान है। बी से प्रॉब्लम हो सकती है क्योंकि वो कर्व सरफेस ऐसे दिया गया, लेकिन ए से आराम से निकालेंगे। E S cos 180, cos 180 होगा माइनस वन, इसलिए हो जाएगा ई इंटू एस के बराबर। रेडियस आपको दी गई है ना आर, तो यहाँ पर एस की जगह वैल्यू रख देंगे pi R square, E pi R square हो जाएगा। Question number 9, A charge Q is enclosed by a Gaussian spherical surface of radius r. If the radius is doubled, then the outward electric flux will be. Fourth option रहेगा remains the same, क्योंकि अगर हम चार्ज ऐसे रखें, आर में रखें, ठीक है, और चार्ज वही क्यू है और इसको हम डबल कर दें तो फ्लक्स तो क्यू अपान एप्सिलॉन नॉट ही रहेगा ना, ठीक है, तो उससे तो कोई फर्क पड़ना नहीं, तो वो तो टोटल वही रहना है। तो यहाँ पर कुछ सॉल्व नहीं करना है, 9 नंबर में हम लोग टिक कर लेंगे fourth option. A long string with a charge per unit length lambda passes through an imaginary cube of edge A. The maximum flux of the electric field through the cube will be. Electric flux लिखा है, इलेक्ट्रिक फील्ड लिखा है।
इलेक्ट्रिक फील्ड लिखा है ना, electric field through the cube will be. तो उसने कहा है मैक्सिमम यहां से जो फ्लक्स होगा वो कितना जा सकता है, इमेजिनरी क्यूब उसने कहा है क्वेश्चन नंबर टेन में। तो जैसे आप ऐसे सोचो कि जितना ज्यादा चार्ज होगा क्यूब के अंदर उतनी ही, उतना ही ज्यादा फ्लक्स होगा, क्योंकि flux Q upon epsilon naught होता है ना, तो जितना ज्यादा चार्ज उतना ज्यादा फ्लक्स। तो अगर हम एक क्यूब इमेजिन करें यहां पर, तो क्यूब के अंदर सबसे बड़ी जो लाइन होती है वो कौन सी होती है, उसका डायगोनल, ठीक है। जैसे अगर हम डायगोनल की बात करें तो डायगोनल सबसे बड़ी लेंथ का होगा, ठीक है। जैसे ये पीछे वाला कॉर्नर हो गया और ये आगे वाला कॉर्नर हो गया, तो ये आप ऐसे यहां दिखा सकते हैं, ठीक है, या ऐसे दिखा सकते हैं। जो भी डायगोनल है वो सबसे बड़ी लेंथ का होगा। तो कोई भी डायगोनल अगर आप लेंगे तो उस डायगोनल की लेंथ, जैसे यहां पर ए दिया गया है ना, तो ए आपको सभी साइड लेंथ ए दी गई, तो ये हम आपको पहले भी बता चुके हैं कि डायगोनल की थ्री के बराबर, ठीक है, ए रूट थ्री। इसी पर आप पॉजिटिव चार्ज यहां पर डिस्ट्रीब्यूट कर दो, तो लैम्डा तो दिया ही गया है, तो जो फ्लक्स हो जाएगा यहां पर वो फ्लक्स क्या हो जाएगा, फ्लक्स लैम्डा और ए के टर्म में आपको निकालना है, तो फ्लक्स हो जाएगा Q divided by epsilon naught. तो अगर आपको फाई मैक्स चाहिए तो phi max is equal to Q max divided by epsilon naught, और क्यू मैक्स का मतलब चार्ज का मतलब क्या हो गया, lambda into length. Lambda is equal to charge upon length होता है ना, तो चार्ज इज इक्वल टू, जैसे ये हम, ये हम लोग सब जान ही रहे हैं पहले से, क्यू डिवाइडेड बाई एल रहेगा, तो Q is equal to lambda into L. तो इसका मतलब अगर आपको क्यू मैक्स चाहिए तो लैम्डा इंटू एल मैक्स आपको लिखना होगा, L max and divided by epsilon naught. और मैक्सिमम लेंथ हमें पता ही है क्या होगी, ए रूट थ्री। इससे बड़ी लेंथ क्यूब के अंदर आएगी नहीं, सबसे बड़ी लेंथ क्या होगा, सब उसका डायगोनल, तो L max A root three हो जाएगा, lambda A root three divided by epsilon. Question number eleven, for a given surface the Gauss law is stated as E dot ds is equal to zero. From this we can conclude that, क्या यहां पर कंक्लूजन निकलेगा कि अगर ऐसे दिया गया है E dot ds is equal to zero, तो E is necessarily zero on the surface, तो ऐसा तो कोई जरूरी है नहीं, E कुछ भी हो सकता है। E is perpendicular to the surface at every point, E perpendicular हो सरफेस पर ऐसा भी कोई जरूरी नहीं, और अगर E जो है यहां पर परपेंडिकुलर होगा तब तो वो एंगल जीरो हो जाता है, तो ये भी कोई जरूरी नहीं कि परपेंडिकुलर ही हो वहां पर।
The total flux through the surface is zero. बस हमें ये पता है इसमें ई क्या होगा, डीएस क्या होगा, एंगल क्या होगा, उससे हमें कोई मतलब नहीं, वो हम नहीं बता सकते हैं। लेकिन हम एक चीज बता सकते हैं कि जो टोटल फ्लक्स होगा वो जीरो होगा। वो किसी भी कारण से हो सकता है, इन दोनों के बीच का एंगल 90 डिग्री होने के कारण भी हो सकता है, ई का जीरो होना भी हो सकता है। तो हम यहाँ पर ये बता सकते हैं कि जो ये क्वांटिटी है क्या है, फ्लक्स, फ्लक्स जीरो होगा। अब वो किस कारण से जीरो है वो हमें नहीं पता, हो सकता है इलेक्ट्रिक फील्ड ही ना हो तभी तो फ्लक्स जीरो हो जाएगा। तो हम लोग यहाँ पर थर्ड ऑप्शन इसका टिक कर लेंगे, ठीक है। It is not convenient to use a spherical Gaussian surface to find the electric field due to an electric dipole using Gauss theorem because second option इसमें हो जाएगा। ये पॉइंट हमने आपको बताया भी था कि जो, अ, गॉस, मतलब जैसे जब गॉस लॉ अप्लाई करते हैं तो उसमें हम लोगों को ये लगने लगता है कि हम यहाँ पर E dot D S is equal to Q upon epsilon naught लिखते हैं, जो कि ज्यादातर जगह पर हम इलेक्ट्रिक फील्ड ही तो निकाल रहे होते हैं। तो हमारे दिमाग में ये सेट हो जाता है कि हम गॉस लॉ का यूज करके इलेक्ट्रिक फील्ड कहीं भी निकाल सकते हैं, लेकिन कहीं भी नहीं निकाल सकते। अगर आप स्फेरिकल सिमेट्री वहां पर पाएंगे, सिमेट्रिकल सिचुएशन, तभी आप इलेक्ट्रिक फील्ड निकाल पाएंगे। तो डाइपोल में अगर आप यहाँ पर माइनस क्यू है और यहाँ पर प्लस क्यू है, सिमेट्री बनाएंगे तो इधर कुछ अलग होगा, इधर प्लस नजदीक है, यहाँ पर देखें तो प्लस और माइनस दोनों बराबर डिस्टेंस पर है, इधर माइनस नजदीक है, तो सिमेट्रिकल सिचुएशन कहाँ जनरेट हो रही? सिमेट्रिकल का मतलब सब कहीं एक ही जैसी सिचुएशन हो। जैसे अगर हम एक चार्ज रखते हैं बीचों बीच सेंटर पर, तो यहाँ से जो सिचुएशन इधर है वही सिचुएशन इधर, वही इधर, वही इधर, वही हर तरफ है, ठीक है। तो इसलिए इसमें इलेक्ट्रिक फील्ड फाइंड कर पाते हैं, लेकिन इसमें हम इलेक्ट्रिक फील्ड फाइंड नहीं कर पाएंगे। तो यहाँ पर सीधे टिक कर लेंगे second option, this problem does not have spherical symmetry. Question number 12 में, क्वेश्चन नंबर 12 में second option. If the electric flux entering and leaving an enclosed surface respectively is phi 1 and phi 2, the electric charge inside the surface will be, क्या होगा? फोर्थ ऑप्शन, सेकंड ऑप्शन हो जाएगा। चार्ज पूछा गया है तो आप यहां पर क्या लिखेंगे, फाई नेट, क्वेश्चन नंबर है 13, phi net is equal to Q upon epsilon naught, तो Q इज इक्वल टू हो जाएगा एप्सिलॉन नॉट और फाई नेट। अब फाई नेट जब आप लिखेंगे तो उसने कहा है एंटर करने वाला फ्लक्स है फाई वन, तो एंटर करने वाले फ्लक्स को हम लेते हैं माइनस में और जो लीव करने वाला फ्लक्स है उसको लेते हैं प्लस में, तो ये क्या आ जाएगा phi two minus phi one epsilon naught, that means second option correct. Consider the charge configuration and spherical Gaussian surface as shown in figure. When calculating the flux of the electric field over the spherical surface, the electric field will be due to. Third option हो जाएगा all the charges. Question number 14 में ये भी हम लोगों ने समझ ही लिया था, थर्ड ऑप्शन यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा।
Gauss law of electrostatic would be invalid if, क्या हो जाएगा? Third option, the inverse square law was not exactly true. यहां पर थर्ड ऑप्शन। ये क्वेश्चंस इसीलिए दे दिए क्योंकि यहां से ऐसे थ्योरेटिकल क्वेश्चंस बन सकते हैं, तो थोड़ा एक आइडिया लगने के लिए आपको ये क्वेश्चंस दिए गए थे। अब देखते हैं next question number 16। The electrostatic potential inside a charged spherical ball is given by phi is equal to A R square plus B. देखो यहां पर एक ध्यान देना कि क्वेश्चन नंबर 16 में फाई, फाई सिंबल हम लोग यूज कर रहे थे फ्लक्स के लिए, लेकिन यहां पर उसने फाई जो है फ्लक्स नहीं लिखा है, वो क्या है? इलेक्ट्रिक पोटेंशियल है, इलेक्ट्रिक पोटेंशियल। तो ये पोटेंशियल मतलब V actual में दिया गया, बस उसके लिए उसने सिंबल यूज कर लिया फाई। तो ये A R square plus B है, दिस इज पोटेंशियल, मतलब V जिसको हम लोग लिखते हैं, ठीक है। R is the distance from the center, A, B are constant, then the charge density inside the ball is. अब उसने कहा एक स्फेरिकल बॉल है जिसके अंदर जो पोटेंशियल है वो इस तरह से वेरी कर रहा है, और आपको यहां पर बताना है चार्ज डेंसिटी। चार्ज डेंसिटी का मतलब क्या होता है? Charge per unit volume. Ball है तो उसके अंदर वॉल्यूम होगा। तो अगर हम कोई बॉल इमेजिन करें और इसके अंदर हमने मान लिया कि प्लस चार्ज पूरे में डिस्ट्रीब्यूट किया गया है, ठीक है, इसके अंदर चार्ज डेंसिटी उसने पूछा। अब ये जरूरी नहीं कि ये पॉजिटिव हो, लेकिन आप मानेंगे पॉजिटिव ही, क्योंकि पॉजिटिव मानने पर प्रॉब्लम नहीं होगी, निगेटिव मानेंगे तो प्रॉब्लम होगी। पॉजिटिव मानेंगे तो अगर प्लस होगा तो प्लस रहेगा और अगर माइनस होगा तो माइनस आ जाएगा, लेकिन अगर माइनस मानेंगे तो उल्टा हो जाएगा, क्योंकि माइनस अगर होगा तो वो फिर प्लस में आ जाएगा सॉल्व करने पर, इसलिए हम प्लस इमेजिन करेंगे, बाकी जो आना होगा वो आ जाएगा। तो अगर हम इस चार, ये जो बॉल है इसके अंदर टोटल चार्ज कैलकुलेट कर लें किसी तरह से, तो बस वॉल्यूम तो हमें पता है, रेडियस कितनी दी गई है यहाँ पर, रेडियस की जरूरत ही नहीं है। आप यहाँ पर r is the distance from the centre, उसी आर कुछ भी आप मान लें, जैसे कैपिटल आर हमने मान लिया, ठीक है। तो ये यहाँ पर रेडियस हो गई, ठीक है, या जो डिस्टेंस जैसे दी गई है आप स्मॉल are भी मान सकते हैं, तो उससे भी कोई यहाँ पर प्रॉब्लम नहीं होनी, ठीक है। स्मॉल are दिया गया ना सेंटर से डिस्टेंस, तो वही आर डिस्टेंस का हमने एक बॉल ले लिया, ठीक। अब यहाँ पर क्या है कि हमें ये चार्ज निकालना है, और चार्ज निकालने का कॉन्सेप्ट हमें पता है गॉस लॉ से, ठीक है। तो हम यहाँ पर अप्लाई करेंगे जो फ्लक्स हो जाएगा, जो फ्लक्स हो जाएगा यहाँ पर लिखा flux is equal to Q divided by epsilon naught.
और ये जो फ्लक्स है वो हम लोग यहाँ पर इस बॉल से एसोसिएटेड जो फ्लक्स है वो लिखना है, तो आप डायरेक्ट लिख सकते हैं। हमने आपको क्या कहा था कि अगर इलेक्ट्रिक फील्ड और एरिया वेक्टर कहीं पर आपको दिख जाए कि वो दोनों सेम डायरेक्शन में सब कहीं, जैसे यहाँ पर इलेक्ट्रिक फील्ड अगर हम ऐसे देखें तो एरिया वेक्टर भी तो कहीं पर लेंगे तो वो उसी डायरेक्शन में तो होगा। तो अगर एंगल और ई सब कहीं सेम है तो फिर हम डायरेक्ट लिख सकते हैं यहाँ पर फ्लक्स को ई एस कॉस जीरो। बाकी हमने इंटीग्रेट करके आपको केसेस में बता ही रखा है और डायरेक्ट भी हम लोग यूज कर सकते हैं, डायरेक्ट ही यूज कर लेते हैं। चार्ज हमें निकालना है divided by epsilon naught. Problem यहां पर फंसी, कॉस जीरो तो वन हो गया, ई और एरिया हो जाएगा फोर पाई आर स्क्वायर. बात आती है यहां पर किसकी, ये इलेक्ट्रिक फील्ड की। इलेक्ट्रिक फील्ड हम कैसे निकालें, तो हमें पोटेंशियल तो दिया ही गया है, तो E इज इक्वल टू क्या होगा, minus d phi dV by d r होता है, लेकिन यहाँ v की जगह उसने क्या दिया, फाई, तो d phi by d r. ये जरूर ध्यान रखना, कुछ लोग बाद में यही ध्यान नहीं देते, सोचते फ्लक्स को कैसे हमने डिफ्रेंशिएट कर दिया, तो फ्लक्स नहीं क्या है, पोटेंशियल। तो यहां से क्या आ जाएगा, माइनस क्या आ जाएगा ये two A R, B constant है जीरो हो जाएगा, टू ए आर आ जाएगा ना, इलेक्ट्रिक फील्ड आ गई। इसी इलेक्ट्रिक फील्ड को हम यहां पर रख दें, minus two A R four pi r square and this is equal to Q upon epsilon naught. तो ये आ जाएगा Q is equal to minus eight pi epsilon naught A R cube, ठीक है, ये आ जाएगा मल्टीप्लाई करने पर four into two eight pi epsilon naught और ए आर क्यूब आ गया। चार्ज पता चल गया, बस चार्ज ही तो निकालना था, फिर क्या करना है आपको वॉल्यूम से डिवाइड कर देना है, तो चार्ज डेंसिटी आ जाएगी। Pi r cube, pi r cube cancel हो गया और यहां से आ जाएगा ये minus six epsilon naught, fourth option sixty.
क्वेश्चन में आपको चार्ज डेंसिटी निकालना था, मतलब चार्ज पर यूनिट वॉल्यूम। तो वॉल्यूम की तो हमें टेंशन थी नहीं, आर रेडियस का हमने बॉल माना तो वॉल्यूम तो उसका हो गया four by three pi R cube. Problem कहाँ थी? चार्ज कैलकुलेट करने में। चार्ज कहाँ से आता? आपको मिलता फ्लक्स वाले कॉन्सेप्ट से कि टोटल एनक्लोज्ड चार्ज कितना होगा, यहाँ पर वो यहाँ जो होता है वही एनक्लोज्ड चार्ज होता है। तो हमने इसीलिए लिखा flux Q upon epsilon naught. अब फ्लक्स क्या हो जाएगा? ई एस कॉस जीरो, ठीक है। तो यहाँ पर एस तो हमें पता ही four pi R square surface area, electric field नहीं पता थी, इलेक्ट्रिक फील्ड हमने यहाँ से निकाल लिया क्योंकि उसने पोटेंशियल दिया था, तो हमें इलेक्ट्रिक फील्ड का कॉन्सेप्ट पता ही पहले से ही, तो वहां से हमने इलेक्ट्रिक फील्ड निकाला और यहाँ पर रखकर चार्ज निकाला, डिवाइडेड बाय वॉल्यूम कर दिया, आ गया यहाँ पर चार्ज डेंसिटी। आपके यहाँ जो क्वेश्चन पूछा गया था 17 नंबर का, बिल्कुल ऐसा ही था, बल्कि वो इससे काफी आसान था। उसमें दो पार्ट गायब कर दिए गए, एक तो ये लास्ट का पार्ट गायब कर दिया उसने और एक ही स्टार्टिंग का पार्ट गायब कर दिया, बस बीच का ही पार्ट बचा था और यही आपके यहाँ क्वेश्चन पूछा गया था, ठीक है। देख लेते हैं। The electric field in a certain region is acting radially outward and is given by E is equal to AR. A charge contained in a sphere of radius A centered at the origin of the field will be given by. तो उसने कहा अगर हम A रेडियस का एक स्फीयर मान लें, जैसे अब की बार उसने यहां पर उसने कह दिया A रेडियस का स्फीयर मानना है, तो अगेन सब कुछ तो वही रहेगा और इसके अंदर चार्ज आपको निकालना है। उसने कहा यहां पर जो इलेक्ट्रिक फील्ड है वो इलेक्ट्रिक फील्ड का उसने कॉन्सेप्ट क्या दे रखा है, E is equal to A into R, A कोई भी कांस्टेंट हो गया तो ए आर, लेकिन यहां हमने रेडियस को क्या माना है, ए माना है, क्योंकि उसने ए रेडियस का उसने स्फीयर लिया ना, तो आर तो जनरल फॉर्म हो गई कि आर डिस्टेंस पर इलेक्ट्रिक फील्ड क्या है, ए आर, तो ए डिस्टेंस पर इलेक्ट्रिक फील्ड क्या हो जाएगी, ए इंटू ए हो जाएगी। आर की जगह पर हम क्या रख देंगे, ए, यहां पर R is equal to A हो जाएगा, ठीक है। जैसे जो हम लोग निकाल फार्मूला लेते हैं ना, तो फार्मूले में जो आर होता है वो तो जनरल डिस्टेंस होती है, उसको हम कुछ भी ले सकते हैं, आर से कम ले सकते हैं, आर के बराबर ले सकते हैं, आर से ज्यादा ले सकते हैं। तो यहां पर आर की जगह हमें क्या लेना है, इस बॉल की रेडियस, ठीक। अब ये वाला पार्ट हमने यहां से हटा दिया और ये वाला पार्ट भी इसमें नहीं पूछा गया है, सिर्फ ये बीच वाला पार्ट आपसे यहाँ पर पूछा गया है। तो ये है क्वेश्चन नंबर 17। तो हमें लिखना है flux is equal to Q upon epsilon naught. अब यहाँ पे अगेन सब कुछ वैसे ही रहेगा। फ्लक्स अगर आप देखें तो डायरेक्ट आप लिख सकते हैं E S cos zero and this is equal to Q upon epsilon naught. E की वैल्यू क्या है, ए इंटू ए, और सरफेस एरिया कितना हो जाएगा, फोर पाई ए स्क्वायर, और कॉस जीरो की value one, this is Q upon epsilon naught. तो क्यू की वैल्यू आ जाएगी four pi epsilon naught A A cube, four pi epsilon naught A A cube, that means first option correct.
A charge Q is uniformly distributed on a ring of radius R. A sphere of an equal radius is con- constructed with its center lying on the periphery of the ring. The flux of electric field through the surface of the sphere will be. यहाँ पर देखो जो डायग्राम है वो थोड़ा आपको ध्यान से बनाना रहेगा। चार्ज जो है, जैसे एक रिंग दिया गया उसके ऊपर चार्ज का डिस्ट्रीब्यूशन किया गया और एक स्फीयर दिया गया इक्वल रेडियस का। तो आपको जो डायग्राम, मतलब जो एक ऑप्शन दिया गया उसके हिसाब से डायग्राम देखें कैसे बनेगा। डायग्राम में ध्यान देंगे, ऐसे नहीं कि दो गोले बस ऐसे खींच लिए, ठीक है, ऐसे नहीं बनाना है आपको। आप यहां पर देखो कि ये जो सेंटर है और ये जो सेंटर है, इन दोनों के बीच की जो डिस्टेंस है ये भी आर के बराबर है। मतलब ये जो यहां पर हो गया रिंग आर रेडियस का और ये हो गया स्फीयर। तो जो स्फीयर का सेंटर है, स्फीयर का सेंटर, तो स्फीयर का सेंटर रिंग के सरकमफरेंस पर आ रहा है। तो फिर यही चीज उल्टा भी हो जाएगी कि जो रिंग का सेंटर है वो स्फीयर के सरकमफरेंस पर आएगा, मतलब सरफेस पर आएगा, ठीक है। तो आपको ये ध्यान रखना क्योंकि यही मेन पॉइंट है कि ये डिस्टेंस दोनों सेंटर के बीच की क्या होगी, आर। और इस रिंग के ऊपर उसने आपको चार्ज दे रखा है प्लस क्यू चार्ज। तो उसने पूछा है स्फीयर से जाने वाला फ्लक्स क्या होगा, ये बताना है आपको। तो स्फीयर से जाने वाला फ्लक्स आप तभी निकाल पाएंगे जब स्फीयर से जाने वाला चार्ज आप निकालेंगे। अगर चार्ज पता चल जाए तो हम लोग आराम से बता सकते हैं कि कितना फ्लक्स वहां से पास होगा। तो इसमें देखो जरा, यहां पर डायग्राम देख लो कैसे बनेगा। हम अगर यहां पर इस जो पॉइंट कट कर रहा है, अगर ये देखें तो ये रिंग का सेंटर है और ये स्फीयर का सेंटर है। तो अगर हम ये लाइन मिलाएंगे तो ये भी तो आर होगा, आर ही तो होगा ना। और अगर हम ये वाली लाइन यहां पर मिलाएंगे तो ये भी स्फीयर का है और स्फीयर की भी रेडियस वही है आर, तो ये भी आर के बराबर होगा। इसका मतलब ये जो एंगल बनेगा वो कितना, 60, सभी 60 होंगे, ये भी 60 डिग्री हो जाएगा, ठीक है। ऐसे ही अगर आप यहां पर ये मिलाएंगे नीचे तो भी वही सिचुएशन जनरेट होगी, यानी कि ये एंगल अगेन क्या होगा, 60 डिग्री, ठीक है। तो अगर हम रिंग को अलग से, वैसे तो हम उसी में समझा सकते हैं लेकिन हम अलग से दिखा दे रहे हैं कि अगर हम इस रिंग को बनाएं सिर्फ, रिंग। तो रिंग में ये जो दोनों पॉइंट हैं, ये पॉइंट और ये पॉइंट, जैसे इसको हमने मान लिया ए और इसे हमने मान लिया बी, ये हो गया ओ। तो हमें ये ए ओ बी पर चार्ज बताना है क्या हो जाएगा। तो अगर हम इस ए पॉइंट को और बी पॉइंट को यहां से मिलाएं, ए पॉइंट और ये हो गया बी, ठीक, रिंग में। तो एक अगर हम ऐसे यहां पर लाइन और ड्रॉ कर दें, ये एंगल कितना है 120, तो अगर ये एंगल देखें बिल्कुल बीच से हमने डिवाइड किया तो ये भी 120 और ये भी 120, मतलब तीन बराबर पार्ट में बटेगा ना ये। तो अगर पूरे पर चार्ज है Q, तो एक पार्ट पर अगर हम चार्ज देखेंगे तो चूंकि ये वन थर्ड पार्ट ही हमें दिख रहा है पूरे का, तो एक पार्ट पर चार्ज कितना Q by three. इसीलिए ये बनाया गया यहां पर कि अगर ये 120 है तो हम पूरा एंगल जानते हैं ना 360 होता है, तो एक तरह से ये पार्ट जो है ये पूरे का वन थर्ड पार्ट होगा, ठीक है। इसीलिए हमने ये एंगल बनाकर दिखाया कि अगर ऐसे ड्रॉ करें तो ये 120, 120, तो ये टोटल हो गया 360, तो ये वन थर्ड पार्ट है। इसका मतलब ये जो स्फीयर है, इस स्फीयर के अंदर जो चार्ज है वो कितना है Q by three, तो फ्लक्स कितना हो जाएगा Q by three upon epsilon naught, that is Q upon three epsilon naught. यही आंसर हो जाएगा इसका थर्ड ऑप्शन।
नोट कर लिया? नेक्स्ट देखते हैं question number 19। A few electric field lines for a system of two charges Q1 and Q2 fixed at two different points on the x axis are shown in figure. These lines suggest that, क्या यहाँ पर सजेस्ट हो रहा है? तो जैसे पहले में उसने दिया Q1 Q2 बराबर, तो एक बात तो यहाँ से वैसे ही तय है कि Q1 ये चार्ज है यहाँ पर और Q2 ये है, तो पहली बात Q1 होगा पॉजिटिव और Q2 होगा नेगेटिव। दूसरी बात यहाँ पर कि जो मैग्नीट्यूड Q1 का है वो ग्रेटर होगा मैग्नीट्यूड ऑफ Q2 से, क्योंकि यहाँ ज्यादा लाइन से यहाँ कम है। तो दो बातें क्लियर हैं, इसका मतलब पहला और दूसरा ऑप्शन तो हो ही नहीं सकता। अब थर्ड और फोर्थ पर जाते हैं। उसने कहा है at a finite distance to the left of Q1 the electric field is zero, मतलब वो नल पॉइंट जानना चाह रहा है कहाँ इलेक्ट्रिक फील्ड कहाँ जीरो होगी, नल पॉइंट पर। तो वो जानना चाह रहा है कि नल पॉइंट Q1 के लेफ्ट साइड में होगा। At a finite distance to the right of Q2 electric field is zero, या इधर जीरो होगी इलेक्ट्रिक फील्ड। तो कौन सा होगा? फोर्थ ऑफ, थर्ड कैसे हो जाएगा? Q1 का जब मैग्नीट्यूड ज्यादा है तो हमने बताया था कि सबसे पहले ये प्लस है और ये माइनस, तो प्लस माइनस में नल पॉइंट बीच में तो होगा नहीं, आपको लाइन ही दिख रही है, यहाँ कहीं जीरो इलेक्ट्रिक फील्ड होगी नहीं होगी, इलेक्ट्रिक फील्ड बाहर साइड में जीरो होगी। तो आपको बताया गया था जिसका मैग्नीट्यूड कम होगा उसके नजदीक होगा नल पॉइंट ना, तो मैग्नीट्यूड तो Q2 का कम है, इसका मतलब यहाँ पर कहीं पड़ेगा नल पॉइंट, तो ये नल पॉइंट होगा और जहाँ नल पॉइंट होगा वहीं पर इलेक्ट्रिक फील्ड क्या हो जाएगी, zero. That means fourth option यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट देखते हैं 20 number, two parallel infinite line charges with linear charge densities plus lambda coulomb per metre, plus lambda coulomb per metre and, वहाँ देखो छूटा हुआ है कि सही है, करेक्ट, एंड <laughs> पहले देख तो लो क्या बात पूछ रहे हैं। सही ये लिखा हुआ है, अब ये सही वालों को पकड़ के पीट डालो। एंड माइनस लैम्डा कूलाम, नहीं दोनों लिखने हैं, plus lambda coulomb per metre and minus lambda coulomb per metre. Minus वाला भी चार्ज है, दो है ना यहां पर। Are placed at a distance of 2r in free space. What is the electric field midway between the two line charges? तो ये इनफाइनाइट लेंथ, यही क्वेश्चन पूछा गया था आपके नीट में। तो ये वैसे ही क्वेश्चन है जैसे हम लोग ऐसे एक क्वेश्चन किया था ना, चार्ज दो हैं और उनके बीच में इलेक्ट्रिक फील्ड कहीं निकालनी है, तो वैसे यहाँ पर चार्ज की बजाय लाइन चार्ज कर दिया गया, तो इसकी भी यहाँ पर जो है लैम्डा है चार्ज पॉइंट लेंथ, और ये माइनस वाले की भी चार्ज पॉइंट लेंथ लैम्डा है। क्या आएगा? Third option. टोटल डिस्टेंस जो दी गई है वो टू आर है दोनों के बीच, तो ये सेंटर पर आपसे पूछा गया, ये आर हो गया और ये आर हो गया यहाँ पर, ठीक है। तो जो इलेक्ट्रिक फील्ड आप यहाँ पर देखेंगे, डोर देख रहे हैं, भगवान ही बचाए तुम लोगों से, डोर देख रहे हैं कैसे खुल रहा है, देख लो, जाके देखा वहीं पर कैसे खुला। तो प्लस के कारण जो इलेक्ट्रिक फील्ड होगी वो इधर हो जाएगी ई, और जो माइनस चार्ज है उसकी भी सेम ही डायरेक्शन में इलेक्ट्रिक फील्ड रहेगी। तो जैसे यहाँ पर वन लिख दे रहे हैं और यहाँ पर हमने लिख दिया टू, तो माइनस के कारण टुवर्ड्स द चार्ज। तो जो नेट इलेक्ट्रिक फील्ड है at O, E net is equal to E1 plus E2, lambda upon 2 pi epsilon naught R, और दूसरा भी हो जाएगा lambda upon 2 pi epsilon naught R, that means lambda upon pi epsilon naught. 20 का थर्ड ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा।